So hey what's up everybody, this is Taqwa Ahmed and welcome back to our YouTube channel Civil Pro. Dear viewers, आज हम यहाँ पे डिस्कस करने जा रहे हैं design of simply supported rectangular beam, okay, by limit state method. हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे एक रेक्टेंगुलर Beam को यहाँ पे डिज़ाइन करने जा रहे हैं जो कि सिंपली सपोर्टेड एट सपोर्ट्स है, ओके। तो उसको हम यहाँ पे आज डिज़ाइन करने जा रहे हैं by limit state method, okay. जो हमारे पास हमारे पास दो तरह के मेथड्स है, डब्ल्यू एस एम और एल एस एम हमारे पास है, और भी है यू एल एम मेथड भी है, लेकिन उसको हम कंसिडर यहाँ पे नहीं करते हैं। तो डब्ल्यू एस एम मेथड जो कि है हमारी ऑब्सोलीट हो गई है, आज हम यूज़ नहीं करते हैं। उसके सम कुछ ड्रॉबैक्स ड्रॉबैक्स आए तो उसके हिसाब से हम उसको यहाँ पे नहीं लेते। तो यहाँ पे हम जो भी हम Beam मतलब आज के दौर में हम डिज़ाइन करते हैं तो हम limit state limit state method से यहाँ पे डिज़ाइन करते हैं, okay. So let's get started. तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं आपको बोलते चलूँ कि अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे भी टैप करिए ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करेंगे तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो चलिए यहाँ पे अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो डियर व्यूअर्स, यहाँ पे हम पहले ही देखेंगे कुछ हमारे पास गिवन डाटा होता है जिससे हमें कैलकुलेशन करने में फिर आसानी हो जाती है, ओके। तो चलिए देखिए वो गिवन डाटा क्या है हमारे पास। तो यहाँ पे हमारे पास फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे हमारे पास क्लियर स्पेन यहाँ पे दी है, ओके। जो क्लियर स्पेन है हमारी Beam की वो यहाँ पे ऑलरेडी हमने प्रोवाइड की है, ओके। तो दूसरा हमें यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हमें सुपर इम्पोज्ड लोड जो कि है लाइव लोड हमारा जो कि Beam के ऊपर एक्ट करता है वो है यहाँ पे हमें हमें सिक्स किलो न्यूटन पर मीटर, ठीक है। सिक्स किलो न्यूटन पर मीटर मतलब पर मीटर पे सिक्स किलो न्यूटन यहाँ पे लोड हमारा एक्ट करता है। तो यहाँ पे अगर हम थर्ड पॉइंट की यहाँ पे बात करेंगे तो हमें यहाँ पे एम ट्वेंटी कंक्रीट यूज़ करना है, ओके। एम ट्वेंटी कंक्रीट के साथ साथ हमें जो स्टील यूज़ करना है वो है यहाँ पे फोर वन फाइव स्टील, ठीक है, एफ ई फोर वन फाइव। तो चलिए देखते हैं हमारी यहाँ पे हमारा यहाँ पे डिज़ाइन प्रोसीजर स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो हमारे पास यहाँ पे गिवन डाटा है उसमें जो हम क्लियर स्पेन जो है हमारी उसको हम यहाँ पे एम एम में कन्वर्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी किया है four point two metre is equal to forty two hundred M M, okay. तो नेक्स्ट स्टेप क्या है हमारा, यहाँ पे लाइव लोड जो कि हमारा आ रहा है, ओके, जो हमारा है सिक्स किलो न्यूटन पर मीटर, इसको हम यहाँ पे कन्वर्ट करेंगे न्यूटन पर मीटर में, तो यहाँ पे सिक्स सिक्स थाउजेंड बन जाएगा क्योंकि हम थाउजेंड यहाँ पे मल्टीप्लाई करते हैं किलो के बदले, ओके। तो यहाँ में यहाँ पे हमारी जो कि है एफ सी के जो कि characteristic compressive strength of M twenty concrete है हमारी यहाँ पे। तो यहाँ पे हमें हमारे यहाँ पे है twenty newton per M M square for M twenty concrete, okay, for M twenty grade of concrete, okay. तो यहाँ पे हम बात करेंगे एफ वाई की, जो हमारे पास यील्ड स्ट्रेंथ होती है स्टील की, तो हम यहाँ पे यूज़ करते हैं F E four one five grade का यहाँ पे स्टील करते हैं यूज़, जिसकी यहाँ पे यील्ड स्ट्रेंथ होती है four one five newton per M M square. तो यहाँ पे इसके बाद जो हमने यहाँ पे कैलकुलेशन की, जो हमें गिवन डाटा होता है उसकी यहाँ पे हमने कैलकुलेशन की, तो उसके बाद हम कुछ एजम्पशन इसमें लगाते हैं, ओके। कुछ एजम्पशन हम इसमें दे इस, इसमें हम देते, तो उन एजम्पशन को हम पहले ही समराइज करते हैं, वो एजम्पशन हमारी क्या क्या है।
तो फर्स्ट एजम्पशन जो हमारी है यहाँ पे हम देखते हैं width of supports at each end is 300 mm। Okay, जो हमारे पास वॉल थिकनेस हम यहाँ पे लेते हैं, वॉल थिकनेस जिस पे Beam रेस्ट करता है उसकी हम यहाँ पे थिकनेस 300 mm लेते हैं। ओके, ये हम ये हम पे एम एम में है, तो किसी जगह हमें मीटर्स में ज़रूरत पड़ी तो हम वहाँ पे अकॉर्डिंगली मीटर्स में लेंगे, ले लेंगे। ओके, तो यहाँ पे हम जो कि हमारा केस नंबर सेकंड आता है, एजम्पशन, एजम्पशन नंबर सेकंड आती है नॉमिनल कवर। नॉमिनल कवर हम कितना यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं, 20 एम एम का यहाँ पे नॉमिनल कवर प्रोवाइड करते हैं, जो कि हमारा क्लियर कवर होता है वो हम यहाँ पे 20 एम एम लेते हैं। और जो हम यहाँ पे इफेक्टिव कवर लेते हैं, इफेक्टिव कवर वो यहाँ पे हम 40 एम एम का इफेक्टिव कवर लेते हैं। ये कुछ एजम्पशन है जो पहली इस Beam के, अम, स्टार्ट में ही, चाहे हमें Beam डिज़ाइन करनी हो, चाहे हमें स्लैब डिज़ाइन करनी हो, चाहे भी कोई, कोई सा भी यहाँ पे कॉलम डिज़ाइन करना हो, तो जो हम एजम्पशन उसमें लगाते हैं वो हमें पहले ही समराइज़ करने हैं कि हमारे एजम्पशन क्या क्या है इसमें। ओके, तो यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे चलिए देखते हैं स्टेप नंबर फर्स्ट अब क्या है हमारा। यहाँ पे हम स्टेप्स में यहाँ पे हम अपनी Beam को यहाँ पे डिज़ाइन करते हैं। तो कोई चीज, कोई भी चीज़ यहाँ पे डिज़ाइन करना हो आरसीसी में, हमारी जो कि आरसीडी बुक है, रीइंफोर्स्ड कंक्रीट डिज़ाइन बुक, तो हम उसमें जो भी हम यहाँ पे डिज़ाइन जिसका जिस चीज़ का भी हम डिज़ाइन करते हैं तो उसमें हम यहाँ पे स्टेप वाइज प्रोसीजर फॉलो करते हैं। Okay, so step number first यहाँ हमारा क्या है, यहाँ पे हमें यहाँ पे अप्रोप्रिएट डायमेंशन इसमें चूज़ करने हैं। ओके, जो हमारे पास अप्रोप्रिएट डायमेंशन हो गए, बी होगा, डी होगा, हाँ ओवरऑल डेप्थ होगी, या विड्थ होगी Beam की, तो हम उस यहाँ पे हम उसको पहले क्लियर करते हैं। तो हम पहले इसमें क्या करेंगे, हम यहाँ पे देखेंगे पहले जब हम एज्यूम यहाँ पे करेंगे डायमेंशंस की, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे कि क्लियर स्पेन जो हमारी है वो 4.2 मीटर है, ऑलरेडी हमें गिवन डाटा है, तो 4200 mm बन जाता है। ओके, अब हम क्या क्या करेंगे कि अज्यूम हम यहाँ पे करेंगे डी, ओवरऑल डेप्थ जो हमारी Beam की है यहाँ पे हम एज्यूम करेंगे। तो ओवरऑल डेप्थ हमारी कितनी होती है, यहाँ पे हम ले लेते हैं वन, वन बाई टेंथ ऑफ, यहाँ पे हम क्या लेते हैं हमारी ओवरऑल डेप्थ Beam की one by tenth to one by eighth of clear span L, जो कि हमारी क्लियर स्पेन जो हमारे पा-, हमारे पास है उसका जो हम इतना लेते हैं one by tenth to one by eighth of clear span. तो इसमें हम जब वैल्यूज पुट करेंगे तो वन बाई टेंथ क्रॉस यहाँ पे आ जाता है, okay, 4200 to one by eight cross 4200। Okay, तो यहाँ पे हम देखेंगे, यहाँ पे जब हमने इसकी कैलकुलेशन की, okay, one by tenth to one by eight of clear span, तो यहाँ पे हमें मिला फोर्टी, यहाँ पे हमें मिला 420 M M to 525 M M. तो इसके हम यहाँ पे इन बिटवीन का यहाँ पे वैल्यू लेंगे, तो यहाँ पे लेट हमारा डी जो कि ओवरऑल डेप्थ है हमारे यहाँ, जो कि हमारी ओवरऑल डेप्थ हमें कितनी आई यहाँ पे, ओवरऑल डेप्थ हमें आई यहाँ पे 500 एम एम। ओके, 500 एम एम यहाँ पे हमने कंसिडर किया है कि हम यहाँ पे Beam को 500 एम एम ले, ले लेंगे। तो नेक्स्ट स्टेप क्या है हमारा, जब हमने ओवरऑल डेप्थ यहाँ पे डिज़ाइन की तो यहाँ पे एज्यूम हमने की, सॉरी एज्यूम हमने यहाँ पे की ओवरऑल डेप्थ, तो नेक्स्ट प्रोसीजर होता है, नेक्स्ट हमारा स्टेप होता है कि हम विड्थ ऑफ द Beam यहाँ पे देखेंगे। Okay, width of the beam हमें किससे निकलता है, जब हम ओवरऑल डेप्थ यहाँ पे, यहाँ पे देखते हैं, ओवरऑल डेप्थ के बाद ही हमारा विड्थ आता है। तो अगर हम यहाँ पे देखोगे जो हमारी ओवरऑल, या जो हमारी ओवरऑल यहाँ पे निकाली हमने डेप्थ, तो हम विड्थ निकालने के लिए हमारे पास फार्मूला क्या है, B is equal to D by two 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 by three D. Okay, यहाँ पे ये ओवरऑल डेप्थ है डी।
तो नेक्स्ट यहाँ पे जब हम इसका यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हो that is B is equal to 500, जो हमने ऑलरेडी यहाँ पे किया है 500, हाँ, यहाँ पे 500 डिवाइड बाई 2, 2, 2 बाई 3 ऑफ 500। तो यहाँ पे जब हम कैलकुलेशन करते हैं वो भी यहाँ पे आता है 250 M M to 333 M M, okay. तो इन बिटवीन का इसमें, इसमें वैल्यू ले लेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हो विड्थ हमारी यहाँ पे मैंने चूज़ की है 300 एम एम, ओके। तो जो हमारी ओवरऑल डेप्थ आई वो 500 एम एम आई, और जो कि हमारी विड्थ ऑफ the Beam आई वो यहाँ पे आई 300 एम एम। तो नेक्स्ट स्टेप क्या है हमारा, अभी हमारे पास क्या है, ओवरऑल डेप्थ हमारी आई, ओके। ओवरऑल डेप्थ जैसी हमारी आई तो हम इफेक्टिव डेप्थ इसका स्मॉल डी यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इफेक्टिव डेप्थ डी जो कि है हमारी overall depth minus effective cover, ठीक है। अगर हम, अगर ये यहाँ पे Beam है, ओके, इसकी यहाँ पे रीइंफोर्समेंट है, ओके, ये रीइंफोर्समेंट की यहाँ पे सेंटर लाइन है, ओके। तो टॉप से लेकर जो सेंटर लाइन तक हमारी ये आती है वो यहाँ पे आती है small D, okay, small depth जो हमारे पास, अ, जो कि, अ, डेप्थ ऑफ द Beam है, okay, effective depth of beam यहाँ पे हम लेते हैं, और जो कि है बराबर नीचे तक रीइंफोर्समेंट, अ, से ले, टॉप से लेकर बराबर बॉटम तक वो हमारे यहाँ पे क्लियर डी आता है, ओके, ओवरऑल डेप्थ। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इफेक्टिव डेप्थ हम निकालने की यहाँ पे कोशिश करेंगे। इफेक्टिव डेप्थ कैसे निकलेगा, इफेक्टिव डेप्थ अगर हम यहाँ पे ओवरऑल डी को यहाँ पे अगर हम यहाँ पे सब्ट्रैक्ट करेंगे, ये इफेक्टिव यहाँ पे कवर इसका सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें यहाँ पे डी आ जाएगा, ओके। तो हम यहाँ पे 500 माइनस 40 जो हमने ऑलरेडी यहाँ पे एज्यूम किया है इफेक्टिव कवर, जो हम नॉमिनल कवर यहाँ पे 20 लेते हैं तो इफेक्टिव उसका बन जाएगा 40। तो हम यहाँ पे हम उसी का यहाँ पे 14 लेते हैं, तो हमारे जो स्मॉल डी आया है जो वो हम, हमें आया यहाँ पे इफेक्टिव डेप्थ कितना आया हमें यहाँ पे 460 एम एम, ओके, 460 एम एम यहाँ पे इफेक्टिव डेप्थ हमारा आया। तो हमें यहाँ पे अभी डी भी, अ, स्मॉल डी भी, अ, सामने आ गया, बी भी यहाँ पे सामने आ गया, और ओवरऑल डेप्थ भी यहाँ पे कैपिटल डी भी यहाँ पे सामने आ गया। तो नेक्स्ट स्टेप क्या होगा यहाँ, यहाँ हमारा यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप होगा यहाँ पे calculation of effective span, okay. अभी हमारे पास क्लियर स्पेन यहाँ, यहाँ पे क्वेश्चन में दी है कि क्लियर स्पेन हमारे पास 4.2 मीटर है, तो हम इफेक्टिव स्पेन को यहाँ पे कैसे कैलकुलेट करेंगे, ओके। नेक्स्ट स्टेप है हमारा यहाँ पे calculation of effective span L. तो हमारी यहाँ पे जो कि है इफेक्टिव स्पेन जो होती है हमारी, effective span of beam shall be taken as least of the following values, okay. जो हमारे पास रिकमेंडेड वैल्यूज है, जो हमें I S four five six is to two thousand ने हमें यहाँ, यहाँ पे रिकमेंड किया है कि आप इफेक्टिव स्पेन कैसे यहाँ पे लोगे, ओके। जो हमारे पास कोड बुक होती है, कोड बुक अगर, अगर, अगर आप कोड बुक में देखोगे इफेक्टिव स्पेन का अलग वाला क्लास, तो उसमें आपको ये दोनों इसमें जो हम आगे इसमें दोनों केसेस देखेंगे तो दोनों केसेस आपको वहाँ पे मिलेंगे। तो दोनों केसेस में हमें फिर लीस्ट वैल्यू यहाँ पे निकलेगा, जो, जो भी हमें वहाँ पे वैल्यू आ जाएगा तो उसका हमें यहाँ पे लीस्ट वैल्यू यहाँ पे चूज करना है इफेक्टिव स्पेन के लिए। तो पहला यहाँ पे क्या है हमारा, पहला ही केस है हम यहाँ पे distance between centre to centre of supports, okay. Centre to centre अभी हमारे पास यहाँ पे क्लियर स्पेन दी है, मतलब जो हमारे फेस ऑफ द सपोर्ट होता है और next face of the support उससे लेकर मतलब वॉल से लेकर वॉल तक जो हमारे पास डिस्टेंस होती है वो हमारे पास क्लियर स्पेन कहलाती है। आपको मैं यहाँ पे दिखाऊंगा कि क्लियर स्पेन हम यहाँ पे कैसे लेते हैं। यहाँ पे पा-, यहाँ पे अगर ये एक वॉल है, यहाँ पे नेक्स्ट वॉल यहाँ पे है, ओके।
ये हमारी है यहाँ पे बीम, इसके ऊपर रेस्ट करती है। ओके, तो यहाँ ये जो डिस्टेंस है हमारी यहाँ से लेकर यहाँ से, इसको हम बोलते हैं क्लियर स्पेन। ओके, और जो कि हमारी सेंटर से लेकर सेंटर तक, इसको हम बोलते हैं effective span. Okay, centre of support से लेकर सेंटर ऑफ सपोर्ट तक, इसको हम बोलते हैं यहाँ पे इफेक्टिव स्पेन। ओके, तो यहाँ पे हम क्या पहला ही यहाँ पे केस लेते हैं, distance between centre to centre of support, मतलब इस सेंटर से लेकर हमें इस सेंटर तक बराबर जानी है, तो हमें यहाँ पे डिस्टेंस टोटल में लिख लेगी, ठीक है। तो उसके लिए हमें क्या क्या है, अगर हमें इस सेंटर से लेकर इस सेंटर तक जाना है तो इसके लिए हमें दो सपोर्ट्स की यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे मैंने इसीलिए लिया है जीरो पॉइंट थ्री जीरो, मतलब थ्री हंड्रेड एम एम को जो मैं, मैंने पहले ही एज्यूम किया है थ्री हंड्रेड एम एम सपोर्ट्स की विड्थ, तो उसको मैंने यहाँ पे मीटर्स में कन्वर्ट किया जीरो पॉइंट थ्री जीरो का हाफ, हम यहाँ पे हाफ पे रेस्ट कराते हैं। ओके, इफेक्टिव से ले, इफेक्टिव है तो यहाँ पे हाफ से यहाँ पे लेंगे, तो और zero point three zero divide by two plus four point two plus हम क्यों करते हैं यहाँ पे, हम ये जो क्लियर स्पेन है यहाँ हमारी यहाँ पे 4.2 मीटर, तो उसको हम यहाँ पे इसके साथ प्लस करते हैं। और जो नेक्स्ट सपोर्ट होता है हमारा पास zero point three zero divide by two, तो यहाँ पे हमारे टोटल, टोटल में यहाँ पे वैल्यू आई, यहाँ पे हमें कितनी वैल्यू आई 4.5 मीटर यहाँ पे, मतलब फोर्टी फाइव हंड्रेड एम एम यहाँ पे हमारी टोटल वैल्यू आई। तो नेक्स्ट स्टेप क्या है हमारा, नेक्स्ट स्टेप है हम यहाँ यहाँ पे इफेक्टिव स्पेन हम और, और सेकंड केस से कैसे लेते हैं, जो हमारे पास इफेक्टिव स्पेन होती है वो यहाँ पे clear span plus depth of the beam लेनी होती है। क्या, क्लियर स्पेन और डेप्थ ऑफ the beam जो हमने ऑलरेडी स्मॉल डी यहाँ पे कैलकुलेट किया है इफेक्टिव डेप्थ, तो उसको क्लियर स्पेन के साथ प्लस करना है तो हमारे यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ पे हमने क्लियर स्पेन को यहाँ पे देखा फोर पॉइंट टू है प्लस, और जो हमारे पास ये है यहाँ पे फोर सिक्सटी एम एम ऑलरेडी आया है वैल्यू, तो मीटर्स में कन्वर्ट करेंगे तो ज़ीरो पॉइंट फोर सिक्स बन जाएगा। तो यहाँ पे टोटल में हमारा आया फोर पॉइंट सिक्स सिक्स। तो हम यहाँ पे लीस्ट वैल्यू यहाँ पे ले लेंगे। लीस्ट वैल्यू अगर हम देखेंगे तो ये वाला यहाँ पे लीस्ट वैल्यू है, तो हम यहाँ पे लीस्ट वैल्यू लेंगे, मतलब फोर पॉइंट फाइव मीटर जो हमारे पास आता है फोर्टी फाइव हंड्रेड एम एम। ओके, तो नेक्स्ट स्टेप देखेंगे, नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या रहेगा। नेक्स्ट स्टेप हमारा यहाँ पे आ रहा है स्टेप नंबर थ्री, जो कि हमारा आ रहा है calculation of factor design loads. Okay, हम यहाँ पे डिजाइन लोड्स यहाँ पे कैलकुलेट करते हैं। हाँ, प्लीज़ ये लेक्चर थोड़ा सा यहाँ पे बड़ा होने वाला है क्योंकि डिज़ाइन प्रॉब्लम है, इसमें हमारे बहुत से स्टेप्स को यहाँ पे फॉलो करना पड़ता है, तो प्लीज़ लेक्चर को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, तो आपको फिर प्रॉब्लम हो सकती है। अगर आप लेक्चर को स्किप करोगे तो समझ में नहीं आ जाएगा, क्योंकि इसका मसला थोड़ा सा यहाँ पे क्रूशल होता है कि यहाँ पे डिज़ाइन, डिज़ाइन प्रॉब्लम होगी तो उसको हम यहाँ पे कैसे सॉल्व करेंगे। प्लीज़ लेक्चर थोड़ा सा बड़ा होने वाला है तो हमारे साथ बने रहिए, तो एंड तक लेक्चर को बराबर देखते रहिए और लेक्चर को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। तो जो हमारे पास यहाँ पे स्टेप नंबर थर्ड आता है, स्टेप नंबर थर्ड यहाँ पे आता है calculation of factor design loads. हम यहाँ पे क्या करते हैं, हम डिजाइन लोड्स यहाँ पे कैलकुलेट करते हैं कि हमारे बीम के ऊपर कौन कौन से लोड्स यहाँ पे एक्ट करते हैं, तो उनको हम यहाँ पे देखेंगे कि उनको हम यहाँ पे समराइज करके देखेंगे कि, कि कितने लोड्स इस पे एक्ट होते हैं।
तो अगर हम पहले यहाँ पे देखेंगे तो डेड लोड की यहाँ पे बात करेंगे, जो हमारे पास dead load of the beam होता है, जो कि self weight of the beam होता है, कितना यहाँ पे सेल्फ वेट ऑफ बीम होता है, तो हम पहले उसको कैलकुलेट करेंगे। सेल्फ वेट ऑफ बीम यहाँ पे हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, कुछ नहीं करना है, बस ओवरऑल डेप्थ को मल्टीप्लाई करनी है विड्थ। ओके, ओवरऑल डेप्थ को यहाँ पे जो हमारे पास ओवरऑल डेप्थ है उसको यहाँ पे मल्टीप्लाई बाय करना है विड्थ से, मतलब cross section of the beam. Okay, cross section of the beam multiply by करना है गामा आरसीसी, जो हमारा यूनिट वेट होता है आरसीसी का, रेनफोर्स्ड सीमेंट कंक्रीट का यूनिट वेट होता है, वो यहाँ पे हम लेते हैं, ठीक है, 25 किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब, ये हमारे पास यहाँ पे आरसीसी का यूनिट वेट होता है। ओके, तो यहाँ पे हम इसकी यहाँ पे कैलकुलेशन करेंगे, ठीक है। यहाँ पे मैंने लिखा है where gamma RCC is equal to 25 kilo newton per metre cube. अगर आपको ये चाहिए डिजाइन प्रॉब्लम तो डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक प्रोवाइड करूंगा, तो उसे यहाँ पे आपको ये सारे नोट्स इसमें मिलेंगे। ओके, तो हम नेक्स्ट स्टेप इसमें क्या करेंगे, जो हम इसमें कैलकुलेशन यहाँ पे करेंगे। ओके, बी हम यहाँ पे क्या लेते हैं, बी हमें ऑलरेडी हमने थ्री, थ्री हंड्रेड लिया है, और जो हमारे पास डी है वो यहाँ पे पास over overall depth of the beam है फाइव हंड्रेड, फाइव हंड्रेड। तो हम इसको यहाँ पे थाउजेंड से मल्टीप्लाई डिवाइड बाई थाउजेंड क्यों करते हैं, तो इसको हम यहाँ पे मीटर्स में लाते हैं। ओके, तो यहाँ पे मल्टीप्लाई बाय करेंगे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। ओके, यहाँ पे मैंने इसको ट्वेंटी फाइव जो हमारा है इसको मैंने न्यूटन पर मीटर क्यूब में कन्वर्ट किया है, तो मल्टीप्लाई बाई थाउजेंड हो जाएगा, तो इसीलिए यहाँ पे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड यहाँ पे मिल जाएगा। और जो हमारे पास डेड लोड में टोटल में आ गया, यहाँ पे डेड लोड जो हमारा आ गया वो यहाँ पे आप देख सकते हो three seven five zero newton per newton per metre. आप, आप अच्छे से कैलकुलेशन इसमें करना, ओके, कैलकुलेटर साथ रखना और कैलकुलेशन करना। ऑलरेडी मैंने यहाँ पे कैलकुलेट किया है टाइम बचाने के लिए। तो ऑल्सो अगर हम यहाँ पे डेड लोड हमने यहाँ पे कैलकुलेशन की, तो यहाँ पे हम सुपर इम्पोज लोड की बात करेंगे। तो सुपर इम्पोज लोड जो होता है हमारा लाइव लोड हमारा बीम पे कितना एक्ट करता है। ओके, तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे सिक्स थाउजेंड न्यूटन पर मीटर यहाँ पे एक्ट करता है, जो ऑलरेडी हमें गिवन है। तो इसके बाद हम नेक्स्ट स्टेप क्या करते हैं, अभी हम देखते हैं हमारे डेड लोड भी आ गया और सुपर इम्पोज लोड भी यहाँ पे आ गया। ओके, तो यहाँ पे हम नेक्स्ट स्टेप क्या देखते हैं, हम यहाँ पे डिजाइन फैक्टर लोड्स अब यहाँ पे टोटल में लोड्स यहाँ पे कैलकुलेट करते हैं। ओके, इस लोड और इस लोड को यहाँ पे आपस में प्लस करते हैं तो इनका यहाँ पे टोटल लोड वैल्यू आ जाएगा। तो टोटल जो हम डिजाइन लोड्स यहाँ पे हम लेते हैं डब्ल्यू यू से डिनोट करते हैं। ओके, तो यहाँ पे यहाँ पे हम 1.5 times D L plus L L, मतलब dead load plus live load. तो 1.5 यहाँ पे क्या है, 1.5 यहाँ पे यहाँ पे है, ठीक है। यहाँ पे हम 1.5 को लेते हैं पार्शियल फैक्टर ऑफ सेफ्टी, ठीक है, partial factor of safety, partial factor of safety यहाँ यहाँ पे हम इसको 1.5 से मल्टीप्लाई करते हैं, जो ऑलरेडी हमें यहाँ यहाँ पे अगर आप आरसीसी यहाँ पे कोड बुक देखोगे, ओके, कोड बुक में आ, आ, आपको ये मिलेगा पार्शियल फैक्टर ऑफ सेफ्टी के क्लास में आपको क्या क्या मतलब किस लोड के लिए क्या मल्टीप्लाई करना है। ओके, तो हम यहाँ पे डब्ल्यू यू जो हमारे पास अल्टीमेट यहाँ पे लोड मिला, अल्टीमेट लोड यहाँ पे हमें कितना मिला one four six two five newton per metre. Okay, यहाँ पे हमने न्यूटन पर मीटर इसमें यहाँ पे लिया। ओके, क्योंकि ऑलरेडी हमने ऊपर किलो को यहाँ पे कन्वर्ट किया तो इसलिए हम न्यूटन पर मीटर यहाँ पे आ गया हमारा वैल्यू। तो नेक्स्ट स्टेप यहाँ पे क्या रहेगा हमारा, यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप हमारा यहाँ पे रहेगा step number four, calculation of factored bending moment. Okay, यहाँ पे हम बेंडिंग मोमेंट जो है एम एम यू हम यहाँ पे डिनोट करते हैं अल्टीमेट बेंडिंग मोमेंट, तो उसको हम यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे, देखेंगे क्या वैल्यू आ जाएगा। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे, अगर आप यहाँ पे Beam की हम यहाँ पे बात करेंगे तो बेंडिंग मोमेंट अगर आप यहाँ पे देखोगे, बेंडिंग मोमेंट हमारा एम होता है बराबर W L square by eight. Okay, यहाँ पे Beam का वैल्यू अगर देखेंगे W L square by eight. तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे मोमेंट अगर हम यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे तो W U L square by eight, यहाँ पे इसके फार्मूला है W L square by eight. U हमने क्यों लिया है, क्योंकि हमें ऊपर लोड्स में ऑलरेडी डब्ल्यू यू कैलकुलेट किया है, तो उसका हम यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे, डब्ल्यू यू का वैल्यू यहाँ पे पुट करेंगे जो ऑलरेडी हमें यहाँ पे मिला है, हाँ one four six two five multiplied by L square का यहाँ पे वैल्यू ले लेंगे, तो मीटर्स में यहाँ पे ऑलरेडी लेंगे तो फोर पॉइंट फाइव ऑलरेडी हमने लिया है, ओके, का यहाँ पे स्क्वायर डिवाइड बाई एट। तो इसको यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पे हमें बेंडिंग मोमेंट जो क्या है, बेंडिंग मोमेंट यहाँ पे हमें मिली three seven zero one nine point five three newton metre. तो इसको हम यहाँ पे एम एम एस में कन्वर्ट करेंगे क्योंकि हमें जो कि नेक्स्ट नेक्स्ट स्टेप इसमें मिलता है डेप्थ कंट्रोल का यहाँ पे स्टेप मिलता है, क्योंकि उसमें हमें यहाँ पे डेप्थ कंट्रोल करनी है कि हमें रिडिज़ाइन करना है या हमारा डिज़ाइन सेम है, ओके, या डिज़ाइन हमारा ठीक है। तो उसमें हम एम एम एस में कन्वर्ट यहाँ पे करते हैं, तो पहले इसमें एम एम एस में यहाँ पे कन्वर्ट करके रखते हैं, तो यहाँ पे three seven zero one nine point five three cross ten to the power of three newton M M यहाँ पे हमारा बन जाएगा, ओके। तो नेक्स्ट स्टेप हमारा यहाँ पे क्या मिलता है, नेक्स्ट स्टेप यहाँ पे हमें स्टेप नंबर फाइव अब यहाँ पे कैलकुलेट हमें करना है। स्टेप नंबर फाइव हमारा है depth control, okay. Depth control में हम देखते हैं हमारा Beam का डिज़ाइन जो हम हमें यहाँ तक जो हमने चार स्टेप्स हमने किए, चार स्टेप्स हमें ठीक है या रिडिज़ाइन करना है, ओके। तो वो हमें इस स्टेप से पता यहाँ पे चलता है कि हमारा डिज़ाइन ठीक है या गलत है। तो यहाँ पे हम स्टेप नंबर फाइव की बात करेंगे तो डेप्थ कंट्रोल की यहाँ पे बात करेंगे। पहले हम यहाँ पे क्या करते हैं, design the beam as balanced section, okay. हमारे पास तीन तरह के सेक्शंस होते हैं, okay, balanced section, over reinforced section और अंडर रीइंफोर्स्ड सेक्शन, ओके। अगर आप उन पे उन पे अगर आप वीडियो चाहते हो तो उन पे भी मैं भी यहाँ पे वीडियो बनाऊंगा तो आपको ज़्यादा फिर क्लियर हो जाएगा, तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना। तो अगर यहाँ पे हम बैलेंस्ड सेक्शन की यहाँ पे बात करेंगे तो बैलेंस्ड सेक्शन में हमारा जो बेंडिंग मोमेंट होता है वो हम यहाँ पे इक्वेट करते हैं अल्टीमेट बेंडिंग मोमेंट, यहाँ पे लिमिटिंग बेंडिंग मोमेंट हम उस, उसके यहाँ पे लिमिटिंग बेंडिंग मोमेंट के साथ जो हमारे पास अल्टीमेट बेंडिंग मोमेंट होती है उसको हम यहाँ पे लिमिटिंग बेंडिंग मोमेंट के साथ यहाँ पे इक्वेट करते हैं, तो हमारा सेक्शन बैलेंस्ड बन जाता है। तो ऑलरेडी अगर हम देखेंगे तो ऑलरेडी हमने एम यू यहाँ पे कैलकुलेट किया है, एम यू आपको ऊपर मिला है, ठीक है, एम यू मिला है three seven zero one nine point five three cross ten to the power of three, okay. जो अब हमारा है एम यू लिम, आइए देखते हैं एम यू लिम कहाँ से मिलेगा। जो हमारे पास ये एम यू लिम है, एम यू लिम कहाँ से हमें मिलता है, एम यू लिम आपको कोड बुक से मिलेगा, ओके। अगर आप कोड बुक यहाँ पे चेक करोगे, कोड बुक यहाँ पे अगर आप निकालोगे, आरसीसी की कोड बुक जो हमारे पास होती है I S four five six code book अगर आप निकालोगे तो वहाँ पे आपको मिलेगा फोर वन फाइव, ये स्टील के लिए यहाँ पे हमें फोर वन फाइव, हाँ, F E four one five के लिए है, यहाँ पे F E four one five steel grade के लिए है। हम यहाँ पे फार्मूला होती है zero point one three eight F C K dot B D square, ठीक है, फ्रॉम I S code यहाँ पे मैंने इसको लिखा। एम यू और एम यू लिम को हम यहाँ पे अब इक्वेट करेंगे तो यहाँ पे हम देखेंगे कि इक्वेट करने के बाद हमें क्या फार्मूला में यहाँ पे हमें क्या देखने को मिला, ओके।
Three seven zero one nine point five three cross ten to the power of three ये ऑलरेडी हमें यहाँ पे एम यू यहाँ पे मिला है। ओके, जो हमने एम यू यहाँ पे कैलकुलेट किया है तो हमें ऑलरेडी मिला है, तो यहाँ पे एम यू है। और जो ये है ज़ीरो पॉइंट वन थ्री एट, यहाँ पे आपको ये टर्म जो आपको मिलेगी ये आपको मिलेगी F E four one five steel के लिए कोड बुक से। Okay, code I S code book से। अगर आप I S code book यहाँ पे कंसल्ट करोगे तो उससे आपको यहाँ पे मिलेगा। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे zero point one three eight F C के जो है हमारे characteristic compressive strength M twenty concrete use किया है तो टू ट्वेंटी आएगा। और बी जो कि है हमारा यहाँ पे अगर आप देखोगे बी यहाँ पे इक्वेशन में है तो बी ऑलरेडी हमने यहाँ पे किया है कैलकुलेट थ्री हंड्रेड। और डी अगर आप यहाँ पे बात करोगे कि बोलोगे सर यहाँ पे हमने ऑलरेडी डी भी कैलकुलेट किया है, वो यहाँ पे डी कैलकुलेटेड वैल्यू यहाँ पे नहीं देना है, यहाँ पे हमें देखना है कि अभी हमें यहाँ पे डी क्या आ जाएगा, क्योंकि हमें रिडिजाइन मत ना करना है तो ठीक रहेगा। तो हम अगर हम यहाँ पे डी निकालने की यहाँ पे कोशिश करेंगे तो डी को यहाँ लाएंगे, जो उसका स्क्वायर है तो यहाँ पे रूट बन जाएगा। ओके, ये, ये जो ये टोटल में टर्म है यहाँ आ जाएगी तो यह इसके डिवाइड में चला जाएगा। तो ऑलरेडी यहाँ पे मैंने कैलकुलेट किया है, जो अब आप यहाँ पे कैलकुलेटर में इसका सारा वैल्यू पुट करोगे तो आपको यहाँ पे मिलेगा D is equal to two one one point four M M, जो कि हमारा लेस देन है four sixty M M. Okay, जो ऑलरेडी हमने यहाँ पे डी यहाँ पे ऑलरेडी हमें एज्यूम जो हमने डी किया है, अगर यहाँ पे एक्सीड होगा ना, अगर हमारे डी यहाँ पे एक्सीड होगा फोर सिक्सटी से, फॉर एग्जांपल ये फोर सेवेंटी आता, तो हमें यहाँ पे क्या करना पड़ता, हमें यहाँ पे रिडिज़ाइन करनी पड़ती है, अपनी बीम यहाँ पे रिडिज़ाइन करनी पड़ती है। तो चूंकि हमारे ये लेस देन या यहाँ पे इसका लेस देन ये वैल्यू आ गया, तो हमें यहाँ पे कोई डिज़ाइन यहाँ पे रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है, तो हमारा डिज़ाइन ठीक है यहाँ पे। ओके, तो हम यहाँ पे फिर यहाँ पे लिखते हैं, ओके देयरफॉर हम यहाँ पे क्या लिखते हैं, डी कैलकुलेटेड जो हमारा है वो लेस देन है डी एज्यूम से। ओके, जो हमने एज्यूम यहाँ पे किया है उससे ये कम है। ओके, तो size of the beam is okay. Okay, जो साइज ऑफ the beam हमने लिया है थ्री हंड्रेड क्रॉस फाइव हंड्रेड ओवरऑल, तो वो यहाँ पे ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, अडॉप्ट हम साइज ऑफ the beam यहाँ पे कितना करते हैं अब फाइनल में three hundred cross five hundred overall, overall हम यहाँ पे लेते हैं। तो इसके बाद हमारा जो कि अभी हमारा जो कि टोटल में हमारा जो जितने भी हमने स्टेप्स किए, फाइव स्टेप्स हमने किए, वो सारे के सारे यहाँ पे ठीक निकले। ओके, कि किसी भी स्टेप को यहाँ पे रिपीट नहीं करना है। तो अभी हमें यहाँ पे क्या करना है, स्टेप नंबर सिक्स यहाँ पे लेना है हमें। स्टेप नंबर सिक्स की हम यहाँ पे बात करेंगे तो calculation of area of tensile steel, जो हम यहाँ पे टेंशन रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड करते हैं, ठीक है, तो उसका हम यहाँ पे देखेंगे कि हमारे पास टेंशन रीइंफोर्समेंट हमें कितनी आएगी। ओके, तो उसके लिए अगर आप यहाँ पे कोड बुक फिर से यहाँ पे कंसल्ट करोगे, ये, ये जो फार्मूला है यहाँ पे मिली है, तो अगर आप, आप, अगर आप स्क्रीन पे अपनी देखोगे तो स्क्रीन पे मैं आपको डिस्प्ले करवाऊंगा कि ये आप देख सकते हो कि स्क्रीन पे आपकी फोटो आ रहा है, तो ये आप देख सकते हो कोड बुक से मैंने ये फार्मूला ली है। ओके, आप भी कोड बुक कंसल्ट कर सकते हो, चाहे आप सॉफ्ट सॉफ्ट कॉपी आपको मिलेगी, नेट से भी मिलेगी, चाहे आप हार्ड कॉपी जो मतलब किसी भी बुक सेलर से आपको ये मिलेगी। ओके, तो अगर आप यहाँ पे ए एस टी की यहाँ पे बात करोगे तो zero point three six F C K dot B U और X U max divide by zero point eight seven cross F Y. अब यहाँ पे हम बात आती है हमें, यहाँ पे हमारी नई टर्म आती है X U max. X U max यहाँ पे क्या है, एक्स यू मैक्स यहाँ पे हमारी होती है Critical depth of neutral axis X U max, okay. यहाँ पे हमारी जो कि critical depth of neutral axis होती है, ठीक है, हम यहाँ पे न्यूट्रल एक्सिस और critical depth of neutral axis दो हम यहाँ पे कैलकुलेट करते हैं। अगर आप मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस इसका यहाँ पे चेक करोगे Beam का, तो उसमें आपको ये दोनों देखने को मिलेंगे। न्यूट्रल एक्सिस की डेप्थ हम कैसे निकालते हैं और हम यहाँ पे critical depth of neutral axis कैसे निकालते हैं। तो एक्स यू मैक्स हमें कैसे, कैसे मिलता है, एक्स यू मैक्स हम वहीं से कैलकुलेट करते हैं। एक्स यू मैक्स के लिए हमारे पास यहाँ पे शॉर्ट फार्मूला है, क्रिटिकल न्यूट्रल एक्सिस की डेप्थ कैसे हम कैलकुलेट करते हैं वो आपको सामने देखने को मिलेगा। तो एफ सी के हमारे पास यहाँ पे 20, ओके, यहाँ पे हम 20 का वैल्यू पुट करेंगे तो बी की बात करेंगे तो यहाँ पे 300 आया है। तो एक्स यू मैक्स हम कैसे यहाँ पे फाइंड करेंगे, एक्स यू मैक्स यहाँ पे 0.48 cross D from I S code. अगर यहाँ पे आप I S code के लिए यहाँ पे चेक करोगे, I S code यहाँ पे चेक करोगे तो आपको एक्स यू मैक्स यहाँ पे मिल जाएगा 0.48 डी आपको ऐसे मिल जाएगा। ये किसके लिए है वैल्यू, एम ट्वेंटी कंक्रीट के लिए या sorry F E four one five के लिए। आप अगर कोड बुक चेक करोगे तो वहाँ, वहाँ से आपको ये मिलेगा 0.48 डी, जो कि हमारा होती है एक्स यू मैक्स होती है, critical depth of neutral axis होती है 415 स्टील के लिए, जो हम स्टील यूज़ करते हैं। हमारे पास ग्रेड्स होती है स्टील के 500 एफ ई 500 होता है, ठीक है, तो अकॉर्डिंगली हम उसको यहाँ पे देखते हैं। तो हमें यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे मैंने कैलकुलेट किया है, तो 0.48 यहाँ पे डी का वैल्यू पुट करेंगे तो जहाँ पे जो हमारे यहाँ पर critical depth of neutral axis आती है वो यहाँ पे आती है 220.8 एम एम, ठीक है। तो इसका हम यहाँ पे आप टोटल में यहाँ पे वैल्यू इसका पुट करेंगे, ए एस टी यहाँ पे जो हम वैल्यू पुट करेंगे 0.36 एफ सी के का 20 यहाँ पे पुट करेंगे, बी का 300 यहाँ पे पुट करेंगे, एक्स यू मैक्स का यहाँ पे 220.8 डिवाइड बाई 0.87 और एफ वाई जो हमारे पास है यील्ड स्ट्रेंथ ऑफ यहाँ पे स्टील की है 415 ग्रेड का हमने यहाँ पे स्टील यूज़ किया है। तो यहाँ पे हमने जो ए एस टी है, ए एस टी ऑलरेडी हमने यहाँ पे कैलकुलेट किया 1320.95 एम एम स्क्वायर, ये हमें यहाँ पे आया ए एस टी, ठीक है, ए एस टी रिक्वायर्ड ये हमें आया, ए एस टी रिक्वायर्ड कितना हमें एरिया ऑफ यहाँ पे हमें ए एस टी यहाँ पे आया, ए एस टी रिक्वायर्ड, ठीक है, कितना हमें यहाँ पे ए एस टी का हमें वैल्यू जो रिक्वायर्ड वैल्यू है उसमें हमें कितना यहाँ पे Beam में डालना है, तो यहाँ, यहाँ पे उसका वैल्यू मिला 1320.95 एम एम स्क्वायर। तो डियर व्यूअर्स यहाँ पे मैंने ए एस टी रिक्वायर्ड का वैल्यू ऑलरेडी यहाँ पे पुट किया है, ठीक है, यहाँ पे ऑलरेडी निकाला है 1320.95 एम एम स्क्वायर, ओके। तो हमें नेक्स्ट स्टेप क्या देखेंगे, जैसे हमें ए एस टी टोटल में मिला, ए एस टी हमें कितना, कितना यहाँ पे पुट करना है Beam में, तो हम उसके बाद नेक्स्ट स्टेप जो हमारा होता है हम यहाँ पे उसके बार्स हम यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं। देखेंगे हम देखेंगे हम बार्स हमें कितने लगे लगेंगे Beam में, ओके। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए हम पहले यहाँ पे एम ट्वेंटी, सॉरी, उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम यहाँ, यहाँ पे ट्वेंटी एम एम जो हमारा होता है बार, ट्वेंटी एम एम बार, तो हम यहाँ पे पहले ही प्रोवाइड करेंगे, देखेंगे हमें बार्स कितने आएंगे। तो ट्वेंटी जैसे मैंने यूज़ किया इसमें ट्वेंटी एम एम का यहाँ पे बार, तो हम ए फाइव यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे, मतलब एक बार का यहाँ पे डाया क्या होगा, ओके, वो यहाँ पे हमें निकलेगा पाई बाई फोर ट्वेंटी का स्क्वायर, ओके। तो यहाँ पे हमें कितना निकलेगा three one four M M square. तो हम अगर हम यहाँ पे नंबर ऑफ बार्स यहाँ पे देखेंगे क्या, क्या नंबर ऑफ बार्स हम कैसे निकालेंगे नंबर ऑफ बार्स, तो अगर हम टोटल ए एस टी को यहाँ पे डिवाइड बाई करेंगे ए फाइव से, मतलब एक जो हमारे पास एक रीइंफोर्समेंट बार का जो एरिया होगा, टोटल एरिया को, टोटल ए एस टी को यहाँ पे हम एक बार का एरिया यहाँ पे डिवाइड बाई करेंगे तो हमारे यहाँ पे बार्स आएंगे फोर पॉइंट टू यहाँ पे बार्स आए। तो फोर पॉइंट टू हम यूजुअली नहीं डालेंगे, हम पॉइंट टू यहाँ पे नहीं लेते, तो हम राउंड ऑफ करके इसमें फाइव बार्स ले लेंगे, ओके। यहाँ पे मैंने इसमें फाइव बार्स लिए हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो फाइव बार्स। तो अभी हमें यहाँ पे क्या करना है, अभी हमें फाइव बार्स यहाँ पे आए, तो अब हम ए एस टी प्रोवाइडेड निकालेंगे कि हमने ए एस टी कितना प्रोवाइड इसमें किया है। वो कैसे हम निकालेंगे, एक बार का यहाँ पे, एक बार का यहाँ पे हम एरिया लेते हैं और मल्टीप्लाई बाय करेंगे जितने बार्स हम इसमें प्रोवाइड कर रहे करेंगे थ्री, ठीक है। Three one four cross five जो हमारा आता है one five seven zero M M square. Required value कितना था, रिक्वायर्ड वैल्यू कितना था वन थ्री टू जीरो, ओके। हमने डाला कितना वन फाइव सेवन जीरो, मतलब ठीक ही है, ओके, इससे कम नहीं होना चाहिए, इससे ज़्यादा ही होना चाहिए तो ठीक रहेगा। अभी हम क्या करेंगे डियर व्यूअर्स, अभी हमने यहाँ पे ए एस टी भी यहाँ पे निकाला, ओके, उसका यहाँ पे टोटल में ए एस टी प्रोवाइडेड भी निकाला, ए एस टी रिक्वायर्ड भी यहाँ पे निकाला, हमने बार्स भी यहाँ पे टोटल में निकालेंगे। अभी हम देखेंगे कि horizontal spacing between adjacent bars, okay, जो हमारे पास Beam में Beam है, हम हम Beam में कैसे हम इसमें रीइंफोर्समेंट डालेंगे कि हमारी रीइंफोर्समेंट जो कि है हमें उसकी स्पेसिंग है वो यहाँ पे सेटिस्फाई उसका रूल करना चाहिए, ओके। तो चलिए हम देखते हैं देखेंगे कि horizontal spacing between adjacent bars हम कितना कितना यहाँ पे डालेंगे। हमने ऑलरेडी यहाँ पे कैलकुलेट किया है कि इफेक्टिव कवर हम यहाँ पे 40 एम एम का लेंगे। अगर आप यहाँ पे Beam यहाँ पे देखोगे, ओके, ये ऑलरेडी मैंने यहाँ पे एक Beam बनाई है, ये ऑलरेडी है मैंने यहाँ पे Beam एक बनाई है, तो इसका ये जो है यहाँ पे ये आप देख सकते हो इसकी ये यहाँ पे मैंने यहाँ पे इफेक्टिव कवर, ये जो है हमारे पास क्लियर कवर है, क्लियर कवर मैंने इसको प्रोवाइड किया है। और ये जो है यहाँ पे आप देख सकते हो ये वाला, ये यहाँ पे इसकी स्टायरअप है, ओके, ये इसकी यहाँ पे स्टायरअप है और स्टायरअप पे हमने यहाँ पे बार्स लगाई है, ठीक है, टेंशन जोन में हमने लगाई है, ठीक है। ये इसकी यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो ये इसकी यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे न्यूट्रल एक्सिस है, ठीक है, ये यहाँ पे यहाँ पे न्यूट्रल एक्सिस है इसकी, तो न्यूट्रल एक्सिस से नीचे हमने इसके बार्स लगाए, मतलब टेंशन जोन में, ओके। तो यहाँ पे आप देख सकते हो पांच बार्स हमने पांच बार्स हमने लगाने हैं, एक दो तीन चार पाँच मैंने इसमें लगाई है। तो अगर हम यहाँ पे बात करेंगे ओवरऑल डेप्थ इसमें फाइव हंड्रेड जो ऑलरेडी मैंने यहाँ पे लिया है, तो इफेक्टिव हमारा यहाँ पे रहेगा फोर सिक्सटी एम एम। तो अभी हम यहाँ पे स्पेसिंग देखनी है कि ये वाली स्पेसिंग हमें यहाँ पे क्या रहेगी, ठीक है, बार और बार के सेंटर से लेकर सेंटर तक हमें देखनी है कि स्पेसिंग हमें यहाँ पे क्या क्या रहेगी। तो उसके लिए है यहाँ पे फार्मूला डियर व्यूअर्स है, तो फार्मूला क्या है यहाँ पे स्पेसिंग की अगर आप फार्मूला देखोगे तो विड्थ माइनस, ठीक है, width minus twice nominal cover, ठीक है। ये आपको मैं यहाँ पे समझाऊंगा। जो हमारे पास विड्थ होती है, यहाँ पे टोटल विड्थ लेनी है, उसको सब्ट्रैक्ट करना है ट्वाइस नॉमिनल कवर से, मतलब ये वाला कवर जो साइड वाला कवर है और ये वाला कवर उसको सब्ट्रैक्ट करना है, ठीक है, मतलब width minus twice nominal cover. और जो हमारा आता है माइनस नंबर ऑफ बार्स, हमें इसको सब्ट्रैक्ट करना है फिर से। नंबर ऑफ बार्स हमारे पास कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच बार्स है यहाँ पे। Number of bars multiplied by उसका डाया करना है, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय उसका डाया करना है और डिवाइड बाय क्या करना है, number of spacing between bars. Number of spacing हमें कैसे मिलेगा, number of spacing between bars आप देख सकते हो, एक स्पेस है, दो तीन और चार स्पेस है, ठीक है, बार्स और बार्स के इन बिटवीन जो स्पेसिंग है यहाँ पे लेनी है। यहाँ पे हम अगर हम वैल्यू पुट करेंगे तो यहाँ पे हमें टोटल में मिलेगा, यहाँ पे अगर हम यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे तो स्पेसिंग हमें यहाँ पे 40 mm की यहाँ पे स्पेसिंग मिलती है। ओके, ये आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी यहाँ पे इसकी स्पेसिंग कैलकुलेट की है, 40 mm की यहाँ पे स्पेसिंग निकलती है। और इसकी स्पेसिंग के लिए हमें हमारे पास क्या रूल है, यहाँ पे स्पेसिंग के लिए रूल है, spacing should be greater of the following. Okay, spacing should be greater of the following, मतलब हमें spacing greater of the following जो हमारे पास रूल्स है, I S code ने यहाँ पे रिकमेंड किए है रूल्स, तो उसके हिसाब से हमें देखना है कि हमें इसका वैल्यू जो 40 mm आया वो जो हमारे पास फॉलोइंग दो केसेज आते हैं, ठीक है, तो उनको यहाँ पे मद्देनजर रखते हुए हमें यहाँ पे, यहाँ पे देखना है कि हमें ग्रेटर होनी चाहिए स्पेसिंग उनसे। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आप देख सकते हो पहले पहला यह है यहाँ पे डाया ऑफ बार, ठीक है, डाया ऑफ बार से ज़्यादा होना चाहिए। हमने यहाँ पे 20 mm का बार यूज़ किया है तो 20 से ज़्यादा ये मतलब हमारा यहाँ पे ग्रेटर देन है 40, जो हमने यहाँ पे 40 mm यहाँ पे प्रोवाइड किया है तो 20 से ज़्यादा है। और नंबर सेकंड जो हमारा पास रूल आता है नॉमिनल साइज ऑफ एग्रीगेट, ठीक है, हम एग्रीगेट यूज़ कितना करते हैं, ठीक है, एग्रीगेट हम कितना यूज़ करते हैं Beam में, और नॉमिनल साइज उसका प्लस फाइव एम एम उसको हम यहाँ पे रखते हैं। नॉमिनल साइज ऑफ एग्रीगेट हम यहाँ पे ट्वेंटी एम एम एज यूजुअल हमारे पास बहुत सारे यहाँ पे एम एम एस के एग्रीगेट्स होते हैं, ट्वेंटी एम एम के होते हैं, ट्वेंटी टू एम एम के होते हैं, ट्वेंटी फाइव एम एम के होते हैं एग्रीगेट्स। तो हम नॉमिनल साइज यहाँ पे लेते हैं ट्वेंटी एम एम, तो प्लस फाइव एम एम उसको करेंगे तो ट्वेंटी फाइव एम एम यहाँ पे आता है, तो फिर भी इससे ज़्यादा ये हमारा जो हमने ऑलरेडी फोर्टी एम एम निकाला है, ट्वेंटी फाइव ये लेस देन है इससे। ओके, तो जो हमने यहाँ पे चक लगाया है, ये इसके लिए एक चक था, ओके, चक हम लगाते हैं तो ये हमारा चक यहाँ पे ठीक निकला। तो हमारे पास नेक्स्ट स्टेप अब यहाँ पे क्या आता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप आता है डिजाइन में। ओके, ये जो हमारे पास check of check for shear होता है। ओके, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पे स्टेप होने वाला है। तो चेक फॉर शेयर हम कैसे निकालते हैं, शेयर फोर्स हम अगर हम इसमें देखेंगे कि हमारी Beam या जो है वो सेटिस्फाई करती है शेयर फोर्स या नहीं करती है, ठीक है, वो शेयर में फेल मत ना होनी चाहिए, ठीक है। जो हम जो भी हम डिज़ाइन करते हैं, चाहे Beam हो, स्लैब हो, ओके, डब्ल्यू हो, सिंगली Beam हो, चाहे पे कॉलम हो, ठीक है, उसको हम यहाँ पे शेयर चेक करते हैं, क्योंकि हमें फिर शेयर को अकॉर्डिंगली यहाँ पे देखना होता है कि अगर हम यहाँ पे सेटिस्फाई नहीं करती है ये शेयर का ये रूल, तो हम इसमें हम शेयर रिइंफोर्समेंट फिर प्रोवाइड करते हैं। ओके, तो चलिए देखते हैं यहाँ पे हम शेयर कैसे कैलकुलेट करेंगे।
यहाँ पे अगर हम देखें कि shear force at centre of support, यहाँ पे क्रिटिकल सेक्शन पे असल में लेना होता है, तो क्रिटिकल सेक्शन पे मैंने नहीं निकाला है, ठीक है, तो वो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लगता है, हम यहाँ पे सेंटर ऑफ सपोर्ट पे निकालेंगे। Okay, so centre of support पे हम कैसे निकालेंगे, तो शेयर फोर्स जो हमारे पास होती है फार्मूला शेयर की, जो हमारे पास होती है W L by two. Okay, ये शेयर फोर्स की यहाँ पे फार्मूला होती है डब्ल्यू एल बाई टू। तो यहाँ पे मैंने वी यू लिया है, ओके, अल्टीमेट शेयर फोर्स यहाँ पे मैंने लिया, और डब्ल्यू यू ऑलरेडी मैंने कैलकुलेट किया है W U L by two. Okay, W W U already मैंने यहाँ पे ले लिया है one four six two five cross, और एल यहाँ पे मैंने कितना लिया है, एल यहाँ पे मैंने लिया है फोर पॉइंट फाइव, ठीक है, जो मैंने ऑलरेडी इफेक्टिव स्पेन कैलकुलेट किए है, और जो मैंने यहाँ पे लोड कैलकुलेट किया है, ये टोटल लोड है यहाँ पे। ओके, तो और यहाँ पे इफेक्टिव स्पेन है, और जब इसको डिवाइड बाई टू करेंगे तो यहाँ पे हमें वी वी यू जो हमारे पास शेयर फोर्स निकलता है वो यहाँ पे निकलता है three two nine zero six newtons. Next step हमारा यहाँ पे क्या निकलता है, नेक्स्ट स्टेप हमारा यहाँ पे आता है नॉमिनल शेयर स्ट्रेस, अभी हमने निकाला है, ठीक है। अभी हमने क्या किया कि हमने शेयर फोर्स निकाला at the centre of support हमने निकाला, तो यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप हमारा रहेगा नॉमिनल शेयर स्ट्रेस हमें यहाँ पे निकालना है टाउ वी, ठीक है। टाउ वी के यहाँ पे अगर आप टाउ वी देखो देखोगे कोड बुक यहाँ पे यहाँ पे आप चेक करोगे तो V U divide by B B D उसके लिए फार्मूला आपको मिलेगी, ठीक है। टाउ वी जो अगर आप देखोगे कोड बुक I S code अगर आप देखोगे कोड बुक तो आपको उससे मिलेगा tau V is equal V U divide by B D, ठीक है। या आप अगर आप क्लास पढ़ोगे, क्लास क्लास 40.1 कोड बुक का 40.1, तो 40.1 पे बराबर ये आपको फार्मूला मिलेगी। तो टाउ वी जैसे मैंने इसमें अब इसमें वैल्यूज़ पुट किए, वी यू ऑलरेडी मैंने कैलकुलेट किया है थ्री टू नाइन ज़ीरो सिक्स, ठीक है, और बी भी ऑलरेडी कैलकुलेटेड है, डी भी ऑलरेडी कैलकुलेटेड है। तो हमारे पास टाउ वी जो हमारे पास यहाँ पे आया नॉमिनल शेयर स्ट्रेस यहाँ पे कितना आया zero point one seven newton per M M square. अभी हमने क्या किया, अभी हमने यहाँ पे शेयर फोर्स भी निकाला, अभी हमने यहाँ पे नॉमिनल शेयर स्ट्रेस भी निकाला। तो अभी हमें क्या करना है, अभी हमें मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस हमें यहाँ पे कंक्रीट निकालना है, ठीक है। Maximum shear stress in concrete वो हम कैसे फाइंड करते हैं, यहाँ पे टाउ सी मैक्स, ठीक है, टाउ सी मैक्स हम यहाँ पे कैसे कैलकुलेट करते हैं, वो ऑलरेडी हमने यहाँ पे कैलकुलेट किया है two point eight newton per M M square. ये अगर आप देखोगे, अगर आप यहाँ पे कोड बुक फिर से चेक करोगे, ठीक है, आपको एम ट्वेंटी ग्रेड के लिए ये मिल जाएगा, एम ट्वेंटी कंक्रीट के लिए मिल जाएगा। टेबल किसे, टेबल ट्वेंटी अगर आप पढ़ोगे, ठीक है, टेबल ट्वेंटी अगर आप पढ़ोगे कोड बुक का, टेबल ट्वेंटी अगर आप पढ़ोगे कोड बुक का, तो वहां से आपको ये फार्मूला देखने को मिलेगी two point eight newton per M M square. Already वहां पे कैलकुलेटेड वैल्यू है, बस देखना है एम ट्वेंटी के लिए क्या है, एम ट्वेंटी फाइव यूज़ किया है, ठीक है, एम एम फाइव यूज़ किया है, एम टेन यूज़ किया है, फिफ्टीन यूज़ किया है, तो आपको अकॉर्डिंगली वहाँ पे वैल्यू मिल जाएगा। तो यहाँ पे वो पुट करना है, बस देखना है वहाँ से कोड बुक से और यहाँ पे पुट करना है। Maximum shear stress in concrete tau C max यहाँ पे हमें कितना अब मिला, यहाँ पे हमें अभी मिला two point eight newton per M M square, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे, जो हमारे पास ये जो है, अभी हमें यहाँ पे यहाँ पे मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। अभी हमने टाउ वी यहाँ पे कैलकुलेट किया, आप यहाँ पे देख सकते हो टाउ वी ऑलरेडी हमने कैलकुलेट यहाँ पे किया, ये आप देख सकते हो। तो अभी हमने टाउ वी भी कैलकुलेट किया, उसका वैल्यू यहाँ पे हमें मिला ज़ीरो पॉइंट वन सेवन, ओके। और टाउ सी मैक्स।
टाउ सी मैक्स का यहाँ पे 2.8 यहाँ पे वैल्यू मिला। तो उन इन दोनों को यहाँ पे कंपेयर करना है, जो इनके वैल्यूज हैं इनको यहाँ पे कंपेयर करना है, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हो tau V is less than, ठीक है, टाउ सी मैक्स, इसका लेस देन वैल्यू आया, क्यों, टाउ टाउ वी हमें यहाँ है यहाँ पे टाउ वी जो हमारा आता है 0.17 का वैल्यू आया और टाउ सी मैक्स का 2.8, मतलब 2.8 या यहाँ से इससे ज़्यादा है। तो मैंने यहाँ पे इसका कंपेयर वैल्यू किया तो आप यहाँ पे देख सकते हो टाउ वी जो मैंने यहाँ पे लिखा is less than tau C max. तो हमें यहाँ पे अगर आप देखोगे कंपेयर मैंने यहाँ पे वैल्यू किया है तो यहाँ पे आप देख सकते हो tau V is less than tau C max. तो इसका जो हमारे पास डिज़ाइन जो हमने ऑलरेडी यहाँ पे डिज़ाइन किया है तो वो ठीक है, ठीक है, hence the check is okay. तो इसके बाद हम क्या करते हैं, शेयर स्ट्रेस इन कंक्रीट निकालेंगे टाउ सी। अभी हमने क्या निकाला, मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस इन हमने कंक्रीट निकाला, maximum shear stress in concrete हमने निकाला, तो वो हमें यहाँ पे आया टाउ सी मैक्स। तो अभी हमें क्या करना है, अभी हमें सिर्फ शेयर स्ट्रेस निकालना है, मतलब टाउ सी। टाउ सी हम कैसे निकालते हैं, टाउ सी भी हमें यहाँ पे कोड बुक से हमें देखने को मिलता है, ओके। वो हम कैसे यहाँ पे निकालेंगे, जो हमारे पास टाउ सी होता है ये डिपेंड करता है कोड बुक पे डिपेंड करता है, किस किस पे डिपेंड करता है, परसेंटेज ऑफ स्टील पे, percentage of steel and grade of concrete, grade of concrete, percentage of steel और ग्रेड ऑफ कंक्रीट पे डिपेंड करता है। ग्रेड ऑफ कंक्रीट ऑलरेडी हमें है एम ट्वेंटी कंक्रीट यूज किया है, और परसेंटेज ऑफ स्टील हम कैसे निकालते हैं, ठीक है, वो हमें यहाँ पे फार्मूला है उसके लिए A S T divide by B D cross hundred, okay. जब आप ये फार्मूला यहाँ पे प्रोवाइड करोगे तो आपको यहाँ पे ए एस टी यहाँ पे मिल जाएगी, यहाँ पे आपको टोटल में परसेंटेज ऑफ स्टील मिल जाएगी। यहाँ पे अगर आप देखोगे ए एस टी जो हमें यहाँ पे पुट करना है वो हमें यहाँ पे ये याद रखना है ए एस टी प्रोवाइड, ठीक है, ए एस टी प्रोवाइडेड आपको यहाँ पे पुट करना है, ठीक है। जो हमने कैलकुलेट किया है ए एस टी प्रोवाइड जो हमने किया है वहाँ पे हमने सामने किया था, ठीक है, तो उसको यहाँ पे पुट करना है। और बी डी, बी भी ऑलरेडी है हमारे पास थ्री हंड्रेड, डी भी है हमारे पास फोर सिक्सटी और हंड्रेड जब करेंगे तो यहाँ पे कुछ परसेंटेज निकल के आई आएगी वन पॉइंट वन थ्री शायद निकलती है, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा percentage of steel P T A S T divide by hundred cross A S T divide by B D cross hundred, ठीक है। अगर आप टेबल इसके लिए भी यहाँ पे मैंने यहाँ पे लिखा है टेबल नाइनटीन, ठीक है, टेबल नाइनटीन अगर आप निकालोगे कोड बुक का, I S code book का टेबल नाइनटीन यहाँ पे निकालोगे तो वहाँ से आपको ये परसेंटेज ऑफ स्टील मिल जाएगा। तो आप यहाँ पे हमने कितना निकाला है, यहाँ पे हमें आया one point one three percentage of steel. और यहाँ पे फिर मैंने लिखा है therefore from table nineteen of I S code tau C जो हमने अब वहाँ पे देखा है तो यहाँ पे हमें मिला zero point three six newton per M M square. Tau C हमें यहाँ पे मिला zero point three zero point six three newton per M M square, okay. तो अभी हम यहाँ पे कंपेयर करेंगे किस किस का वैल्यू टाउ वी और टाउ सी का यहाँ पे हम वैल्यू कैलकुलेट यहाँ पे कंपेयर करेंगे। Tau V टाउ वी यहाँ पे अगर आप देखोगे 0.17 हमें पहले ही आया है 0.17, और टाउ सी, टाउ सी अभी हमें यहाँ पे कितना मिला है 0.63, ओके 0.63। तो इसका हम यहाँ पे अगर हम यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे तो वैल्यू अगर हम यहाँ पे देख सकते हो tau V is less than tau C, okay. फिर से हमें यही आया, मतलब जो हमारे पास जो अभी हम डिज़ाइन कर रहे हैं, ठीक है, तो हम यहाँ पे अभी ठीक कर रहे हैं डिज़ाइन, ठीक है। जब हमें ये वाला यहाँ पे केस सामने आएगा tau V is less than tau C, तो हमारे पास जो कि शेयर में होती है, जो Beam है स्लैब है, वो शेयर में यहाँ पे फिट होती है, ठीक है। तो उसको शेयर इन्फोर्समेंट अगर हम प्रोवाइड भी नहीं करेंगे तो वो फिर भी यहाँ पे हमें ये सारा यहाँ पे क्राइटेरिया सेटिस्फाई करता है। तो हम इसमें I S codes ने हमें फिर रिकमेंड किया है कि अगर आप जब ये आपको ये यहाँ पे मिलेगा tau V is less than tau C, तो आप यहाँ पे nominal nominal shear nominal shear reinforcement provide किया करो, ठीक है, in the form of vertical stirrups, okay. जो हम वर्टिकल स्टायरप्स फिर इसमें देते हैं तो उसके हिसाब से हमें फिर यहाँ पे उसमें यहाँ पे देना है, ठीक है। अगर यहाँ पे इसका उल्टा होता tau V is greater than tau C आता, ठीक है, तब हमें यहाँ पे ज़रूरी यहाँ पे हमें रीइंफोर्समेंट जो हमारे पास शेयर रीइंफोर्समेंट है वो यहाँ पे हमें डिज़ाइन करनी थी। तो यहाँ पे लेकिन ये यहाँ पे नहीं आया क्योंकि हमारे Beam यहाँ पे शेयर में यहाँ पे अभी ठीक है, तो हमें यहाँ पे नॉमिनल शेयर रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड करना है। तो नॉमिनल शेयर रीइंफोर्समेंट हम कैसे यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं, तो यहाँ पे मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने कंपेयर इसका वैल्यू है किया है, तो hence no shear reinforcement is required, ठीक है। तो therefore provide nominal shear reinforcement in the form of vertical stirrups मैंने यहाँ पे दिया है, ठीक है। वर्टिकल स्टायरप्स में आपको यहाँ पे शेयर रीइंफोर्समेंट देनी है। तो उसके लिए हमारे पास यहाँ पे फार्मूला क्या है, उसके लिए हमारे पास यहाँ पे फार्मूला है A S V divide by B S V is equal to, यहाँ पे आप देख सकते हो zero point four, zero point four divide by zero point eight seven F Y. अभी आप देखोगे ये यहाँ पे पास ए एस वी क्या है, यहाँ पे मैं आपको बोलूँगा ए एस वी हमारा ये हमारे पास यहाँ पे है area of area of vertical stirrups, area of vertical stirrups. A S V यहाँ पे हमारे कितना आता है, area of vertical stirrups, okay. और जो हमारे पास ये है बी, बी हमने ऑलरेडी यहाँ पे विड्थ कैलकुलेट की है, ठीक है। और एस वी, एस वी क्या है, ये है spacing of vertical stirrups, spacing of vertical stirrups. और यहाँ पे अभी हमें एरिया कैसे हमें निकलेगा, ए एस वी हमें कैसे निकलेगा, यहाँ पे मैं आपको बोलते चलो कि ए एस वी हमें कैसे निकलेगा। ए एस वी हमें यहाँ पे लेना है, हम यहाँ पे करेंगे, हम यहाँ पे क्या करेंगे, प्रोवाइड, प्रोवाइड टू लेगड, यहाँ पे आप देख सकते हो, ये मैंने ऑलरेडी यहाँ पे कैलकुलेट किया है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि ए एस वी यहाँ पे मैंने लिया है A S V two cross pi by four eight का स्क्वायर। यहाँ पे मैंने ये क्या लिया है, यहाँ पे मैंने लिखा है providing eight M M five two legged stirrup of F E four one five यहाँ पे स्टील। तो यहाँ पे हमें जितने भी लेगड हो गए तो उसको यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई करना है, मतलब हमें यहाँ पे एट एम एम का यहाँ पे यूज़ किया है, तो हम यहाँ पे पाई बाई फोर एट का स्क्वायर करेंगे और हमें यहाँ पे टू लेगड होगा, फोर लेगड होगा, सिक्स लेगड होगा, एट लेगड होगा स्टायरअप, तो उसको हम यहाँ पे अकॉर्डिंगली मल्टीप्लाई करेंगे। तो हमें यहाँ पे ए एस वी जो हमारे मिलता है, ए एस वी यहाँ पे टोटल में हमें मिलता है हंड्रेड एम एम स्क्वायर, ठीक है।
ए एस वी अभी हमारा यहाँ पे मिला और 0.4 भी यहाँ पे ठीक है, तो 0.87 भी ठीक है, एफ वाई भी हमें यहाँ पे 415, तो अभी बी भी है यहाँ पे, तो एस वी यहाँ पे एक वेरिएबल यहाँ पे बचता है एस वी, तो हम यहाँ पे स्पेसिंग इसमें हम निकाल सकते हैं। तो हम इसमें जब हम टोटल में इसका यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे तो हमें यहाँ पे टोटल में आपको देखने को मिलेगी, यहाँ पे स्पेसिंग हमें सामने आई है थ्री हंड्रेड एम एम की यहाँ पे स्पेसिंग हमें आई है, मतलब वर्टिकल स्टायरअप से वर्टिकल स्टायरअप तक। अगर मैं आपको यहाँ पे बीम का यहाँ पे एल सेक्शन दिखाऊंगा, ठीक है, यहाँ यहाँ पे एक बीम है हमारी, जो हमारी स्पेसिंग है वर्टिकल स्टायरअप से वर्टिकल स्टायरअप, ये वाली स्पेसिंग, इसको हमें यहाँ पे 300 यहाँ पे लेना है, ये वाली स्पेसिंग 300 है, ये वाली स्पेसिंग 300 है और ये वाली स्पेसिंग, इसको हमें यहाँ पे अकॉर्डिंगली 300 यहाँ पे लेना है, ठीक है। इसको हम फिर यहाँ पे लिखते हैं hence provide eight M M five two legged vertical stirrup at the rate three hundred M M centre to centre throughout the length. Okay, यहाँ पे अगर हम देखेंगे चेक फॉर डिफ्लेक्शन, जो कि हमारा नेक्स्ट स्टेप आता है डिफ्लेक्शन क्राइटेरिया, हमारी जो बीम है उसको यहाँ पे सेटिस्फाई करता है कि नहीं। यहाँ पे मैंने इसकी बस फार्मूला दी है, एल बाई डी बेसिक होना चाहिए less than L by D provided cross K T cross K C और के एफ। यहाँ पे मैंने इसको क्यों कैलकुलेट नहीं किया है, क्योंकि यहाँ पे ज़रूरी है कोड बुक की, जो उसमें हमें हमें टेबल्स यहाँ पे मिलते हैं। ओके, यहाँ पे फिगर फोर जब हम उसमें देखोगे टेबल टेबल या फिगर फोर उसमें आप देखोगे तो वहाँ पे आपको ये के टी, के सी और के एफ मिलेगा। ये हमारे के टी क्या होता है हमारे हमारे पास यहाँ पे के टी होता है modification factor of tension reinforcement, और के सी होता है हमारे पास मॉडिफिकेशन फॉर कंप्रेशन रीइंफोर्समेंट, और यहाँ पे हमारे के एफ जो होता है, के एफ हमारे हमारे पास होता है फ्लेंज्ड सेक्शंस के लिए, ठीक है, modification factor modification factor for flanged section. और यहाँ पे हमारी फ्लेंज्ड सेक्शन अगर आप देखोगे तो फ्लेंज्ड सेक्शन नहीं है हमारी, यहाँ पे हमारे पास रेक्टेंगुलर सेक्शन है, तो हम यहाँ पे इसको वन ले लेंगे। और यहाँ पे कंप्रेशन रीइंफोर्समेंट नहीं है हमारी, यहाँ पे बस सिंगली रीइंफोर्स्ड बीम है, मतलब सिर्फ टेंशन रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड किया है, तो हमारे पास के सी जो है ये भी कुछ नहीं है, तो इसको भी हम यहाँ पे वन ले लेंगे। और के टी अभी हमें देखना है कि के टी हमें कैसे मिलेगा। ये आप अगर आप देखोगे फिगर फोर निकालोगे कोड बुक की, तो वहाँ से आपको के टी का वैल्यू मिल जाएगा। ओके, के टी का वैल्यू आपको मिल जाएगा। के टी यहाँ पे डिपेंड करता है दो केसेस पे, ठीक है, एक तो एफ एस पे डिपेंड करता है और सेकंड पे वैल्यू पे डिपेंड करता है ए एस टी जो हमें परसेंटेज है, ठीक है, परसेंटेज ऑफ ए एस टी पे डिपेंड करता है। और जब आप एफ एस की वहाँ पे फार्मूला भी दी है, ठीक है, एफ एस की जब हम आप वहाँ पे फार्मूला यहाँ पे पुट करोगे उसके वैल्यूज़, तो और परसेंटेज ऑलरेडी हमने निकाली है, ठीक है, तो जब हम वो दो वो वो वैल्यूज़ उसमें पुट करोगे तो आपको के टी का वैल्यू मिल जाएगा। और यहाँ पे मैं अगर आप एल बाई डी बेसिक की यहाँ पे बात करोगे तो एल बाई डी बेसिक हमारा होता है ट्वेंटी यहाँ पे वैल्यू, जो हमारे पास सिंपली सपोर्टेड बीम्स होते हैं, सिंपली सपोर्टेड बीम्स के लिए यहाँ पे ट्वेंटी वैल्यू लेना होता है। ये भी हमने I S code ने यहाँ पे रिकमेंड किया है कि एल बाई डी बेसिक जो लेंथ बाई डेप्थ रेशो होता है उसका अगर आप यहाँ पे ले लोगे तो बेसिक वैल्यू उसका होता है ट्वेंटी यहाँ पे किसके लिए, सिंपली सपोर्टेड बीम के लिए। अभी हमने एल बाई डी प्रोवाइड यहाँ पे निकालना है। एल हमने यहाँ पे फोर पॉइंट फाइव आपको मैं यहाँ जल्दी जल्दी दिखाऊंगा, फोर्टी फाइव हंड्रेड यहाँ पे ऑलरेडी एम एम में है, और डी हमने यहाँ पे फोर सिक्सटी किया है। इन दो को यहाँ पे डिवाइड करोगे तो आपको वैल्यू यहाँ पे मिल जाएगा, उसको यहाँ पे मल्टीप्लाई बाय करना है के टी, तो आपको डिफ्लेक्शन क्राइटेरिया यहाँ पे फिर देखना है। एल बाई डी बेसिक ये है लेस देन इससे कि नहीं। अगर है तो ये ठीक है, डिफ्लेक्शन में नहीं है तो इसको फिर से हमें रिडिज़ाइन करना है। वैसे आपको कोई बात नहीं आएगी, ये डिफ्लेक्शन में ठीक है, चक शेयर भी हमने इसमें किया है तो ये ठीक निकलेगी डिफ्लेक्शन में। तो नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या आता है, यहाँ पे लास्ट स्टेप हमारा आता है summary of design. Okay, summary of design हमें लास्ट पे फिर समराइज करना होता है। टोटल में हमारी समरी देनी होती है कि हमारी जो ऑलरेडी हमने यहाँ पे डिज़ाइन की है Beam, तो उसकी यहाँ पे टोटल में हमें ओवरव्यू देना होता है कि हमें क्या क्या इसमें देखने को मिला। अगर आप देखोगे जल्दी में अगर हम देखेंगे साइज ऑफ Beam, हम अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो थ्री हंड्रेड क्रॉस फाइव हंड्रेड यहाँ पे ओवरऑल हमें मिला, ठीक है। तो इफेक्टिव कवर अगर आपको देखने को मिलेगा तो फोर्टी एम एम, ठीक है। इफेक्टिव डेप्थ भी हमें निकाली है four sixty M M. A S T अगर आपकी बात करोगे तो five bars of F E four one five steel of twenty M M five already हमने कैलकुलेट किया है। तो यहाँ पे हमने किया है कैलकुलेट, यहाँ पे मैंने लिखा है provide two bars of twelve M M five as anchor bars. आपको मैं यहाँ पे बोलते चलो कि एंकर बार यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा। यहाँ पे अगर ये ये हमारी यहाँ पे Beam है, ठीक है, ये मैंने इसको यहाँ पे कवर प्रोवाइड किया और यहाँ पे हमने फॉर फॉर एग्जांपल यहाँ पे अभी थ्री बार्स है, एक दो और तीन बार्स, ओके। तो यहाँ पे जो ये है हमारी यहाँ पे यहाँ पे वो अगर हम ऊपर की यहाँ पे बात करेंगे, अभी हमें यहाँ पे टेंशन रीइंफोर्समेंट यहाँ पे डी जो भी हमें हमें निकली जो भी हमें निकली थ्री बार्स है फोर बार्स है, तो अकॉर्डिंगली हमने यहाँ पे दी। और जो ऊपर वाली अब ये वर्टिकल स्टायरअप को यहाँ पे होल्ड डाउन करने के लिए हम यहाँ पे दो बार्स और प्रोवाइड करते हैं, एक्स्ट्रा दो बार्स, वही हमने यहाँ पे ट्वेल्व एम एम के यहाँ पे twelve M M five as anchor bar यहाँ पे प्रोवाइड किया है, एंकर बार इसको बस यहाँ पे होल्ड डाउन करने के लिए हम यहाँ पे इसको हम प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो बस एंकर बार्स यही होते हैं, ओके। बस ये आपको दिखाने के लिए था एंकर बार क्या होता है, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे लिया है provide two provide two bars of twelve M M five as anchor bar, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम शेयर स्टायरअप की बात करेंगे तो हमें eight M M five two legged at the rate three hundred M M centre to centre मिला है F E four one five grade का, ठीक है। और लास्ट में मैंने यहाँ पे लिखा है, अगर आप यहाँ पे देख सकते हो reinforcement details will be drawn in AutoCAD, okay. अभी हम इसमें अगर आपको मैं क्रॉस सेक्शन यहाँ पे दिखाऊंगा तो यहाँ पे ज़्यादा लेक्चर थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा, तो इसमें मैं AutoCAD का यहाँ पे एंटर करूँगा। AutoCAD में मैं आपको यहाँ पे इसका क्रॉस सेक्शन दिखाऊंगा कि AutoCAD में इसका क्रॉस सेक्शन क्या आएगा। तो चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। अब हमें लैपटॉप स्क्रीन की ओर जाते हैं तो वहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा कि Beam Reinforcement इसकी कैसे आएगी। तो डियर व्यूअर्स, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और लाइक और कमेंट ज़रूरी करके जाना, ओके, बाय।
डियर व्यूअर्स, हम आ गए अपने लैपटॉप स्क्रीन की ओर और यहाँ पे आप देख सकते हो ऑलरेडी मैंने यहाँ पे एक Beam Design की थी इससे पहले, ओके। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक और मैंने यहाँ पे सर्कुलर कॉलम यहाँ पे डिज़ाइन किया था, ओके। अगर आपने ये लेक्चर नहीं देखा है सर्कुलर कॉलम वाला तो आपको आई बटन में लिंक मिलेगी, आप वहाँ से भी देख सकते हो और डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिलेगा, वहाँ से भी आप इस सर्कुलर कॉलम को देख सकते हो। और यहाँ पे मैंने एक स्क्वायर कॉलम भी डिज़ाइन किया था, ओके। तो अकॉर्डिंगली आप डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिलेगा तो वहाँ से आप इन दोनों लेक्चर्स को देख लेना, ओके। तो चलिए हम यहाँ पे अपनी एक Beam Design करते हैं, ओके।
तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पे मैं एक रेक्टेंगल लूँगा। रेक्टेंगल कमांड यूज़ करने के बाद मैं यहाँ पे इसकी यहाँ पे जो डायमेंशन है Beam के वो मैं यहाँ पे दूंगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं यहाँ पे क्या दूंगा, इसकी लेंथ जो है हमारी, और यहाँ पे मैं एग्जैक्टली यहाँ पे दिखाने की कोशिश आपको करूँगा, ठीक है। अगर मैं पेज पे डालने की कोशिश करता तो पेज पे इतनी यहाँ पर हमारी डायमेंशन नहीं होते थे, उस पर साइड्स पे 4200 जो हमने यहाँ पे 4500 यहाँ पे हमने लेना है, ओके लेंथ, तो उतनी वहाँ पे सेटिस्फाई नहीं करता था पेज हमारा। तो हम AutoCAD में यहाँ पे इसकी रीइंफोर्समेंट डिटेल ड्रा करेंगे तो यहाँ, यहाँ पे आपको अच्छे से दिखेगा, ओके। तो यहाँ पे मैं फर्स्ट ऑफ ऑल इसकी यहाँ पे लेंथ दे दूंगा। लेंथ जो कि है हमारी लूंगा 4500, यहाँ पे मैं इसकी दूंगा 4500। और यहाँ पे आप देख सकते हो इसकी जो डेप्थ है हमारी 500 ओवरऑल डेप्थ है। और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने एक Beam यहाँ पे बना ली। तो यहाँ पे मैं इसके डायमेंशन भी आपको दिखाऊंगा, ये मैंने यहाँ पे ठीक Beam डाली या नहीं। ये आप देख सकते हो यहाँ पे 4500 है बराबर इसकी यहाँ पे सुपेन, ओके। तो और इसकी जो यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा डेप्थ दिखाने की कोशिश करूंगा, यहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हो बराबर 500 है इसकी ओवरऑल डेप्थ, ओके। तो चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट स्टेप हम इसमें क्या करेंगे, आप यहाँ पे देख सकते हो Beam हमने एक बना ली। Beam के बाद मैं यहाँ पे इसके साइड वाले वॉल्स यहाँ पे बना लूंगा, ओके। उसके लिए मैं यहाँ पे अलग से एक लेयर उठा लूंगा, ओके, ताकि आपको अच्छे से कलरफुल दिखे। तो मैं क्या यहाँ से करूँगा, यहाँ से मैं इस पॉइंट से मैं यहाँ चलूँगा, कितना चलूँगा 150 में आगे चलूँगा। 150 में आगे चलने के बाद मैं नीचे जाऊँगा, नीचे में कितना जाऊँगा मेरी मर्जी है। फॉर एग्जाम्पल अभी मैं अभी मैं जा रहा हूँ 200, ओके, 200 या नहीं 200 यहाँ पे कम पड़ता है हमारा, तो 200 से ज़्यादा ही हम यहाँ पे जाएंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम जाएंगे, यहाँ पे हम टू फिफ्टीन हंड्रेड यहाँ पे हम नीचे जाएंगे, ओके। और यहाँ पे आप देख सकते हो फिफ्टीन हंड्रेड हम नीचे आ गए हैं। तो इसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ से इस पॉइंट से सिलेक्ट करने के बाद फिर से 150 जाएंगे। 150 जाने के बाद हम नीचे आ जाएंगे, ओके, नीचे हम आ जाएंगे। तो इसके साथ इसको बराबर यहाँ पे ज्वाइन करेंगे। जैसे मैंने यहाँ पे इसको ज्वाइन किया, आप यहाँ पे देख सकते हो ये यहाँ पे परफेक्टली ज्वाइन नहीं हो गया, तो इसको मैं यहाँ से कट कर लूँगा और कट करने के बाद मैं यहाँ से फिर से एक लाइन उठा लूँगा और इसको मैं यहाँ से ज्वाइन करूँगा, ओके। ये आप देख सकते हो कितनी इसमें डिफरेंस आ रही थी, तो इसको ट्रिम आउट करेंगे। तो डियर व्यूअर्स आप यहाँ पे देख सकते हो ये मैंने एक साइड से इसकी वॉल बना ली और आप यहाँ पे देख सकते हो बराबर सेंटर पे मैंने इसको रेस्ट कराया। सेंटर पे मैंने इसको रेस्ट कराया, 300 हमारी यहाँ पे वॉल है, आप यहाँ पे देख सकते हो। मैं आपको यहाँ पे दिखाने की कोशिश करूंगा, यहाँ हमारी टोटल में थिकनेस आ रही है 300 वॉल की और यहाँ पे 150 पे मैंने इसको रेस्ट कराया, ओके। तो चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट की ओर चलते हैं। यहाँ से हम ये जाएंगे, फिर से यही स्टेप रिपीट करेंगे, 150 और यहाँ जाएंगे और 150 के नीचे हम आ जाएंगे 1500, ओके। यहाँ पे आप देख सकते हो ये मैंने यहाँ पे कर दिया। तो उसके बाद हम फिर से मैं यहाँ की ओर आ जाऊँगा और फिर से यहाँ पे 150 जाऊँगा। 150 जाने के बाद 1500, फिर से 1500 के बाद मैं इसको यहाँ पे डायरेक्टली इसके साथ ज्वाइन कर सकता हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारी साइड के दो यहाँ पे वॉल्स बन गए जिन पे ये Beam रेस्ट करती है, ओके।
तो अभी हम क्या करेंगे, अभी मैं इसको यहाँ पे प्रोसीड ऊपर की ओर करूँगा। प्रोसीड ऊपर ऊपर की ओर करने के बाद मैं इसको यहाँ पे इसके साथ यहाँ पे ज्वाइन करने की यहाँ पे कोशिश करूँगा, ओके, ताकि ये हमारी Beam अच्छे से यहाँ पे शो हो जाए और वॉल भी अच्छे से दिखे। तो आप, आपको उससे ज़्यादा क्लियर हो जाएगा अगर मैं यहाँ पे इसकी सारी डिटेल्स यहाँ पे ड्रा कर लूँगा। तो इस लाइन को यहाँ पे मैं हटा ही देता हूँ, इस वाली लाइन को भी मैं यहाँ से हटा देता हूँ और इस वाली लाइन को भी यहाँ से मैं हटा देता हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारी जो कि वाल है बराबर हाफ थिकनेस ऑफ वाल पे Beam हमारी रेस्ट कर रही है, ओके। तो इसके बाद हमारे जो कि नेक्स्ट स्टेप होगा, नेक्स्ट स्टेप हम क्या करेंगे, इस वाली ये जो हम टोटल रेक्टेंगल है, रेक्टेंगल को हम यहाँ पे ब्रेक करेंगे Beam को। जैसे हम इसमें एक्सप्लोड एक्स कमांड देंगे तो एक्सप्लोड हो जाएगा। तो इसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, ऊपर की ओर जैसे हम ऊपर से नीचे आ जाएंगे तो हम ऊपर से एंकर बार बनाएंगे, ठीक है। तो नीचे से ऊपर आ जाएंगे तो हमारी मेन टेंशन रिइंफोर्समेंट बन जाएंगी, ओके। तो यहाँ से मैं, मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं एंकर बार एक यहाँ पे एंकर बार का यहाँ पे मैं लेयर सिलेक्ट करूंगा, ठीक है। मैंने एक लेयर एक्टिवेट कर लिया। लेयर को एक्टिवेट करने के बाद इसको मैं यहाँ से ऑफसेट कर दूंगा, ओ एंटर करके। ओ एंटर करके मैंने 40 का इसमें ऑफसेट दे दिया। 40 का मैंने इसमें ऑफसेट क्यों दे दिया, क्योंकि क्लियर कवर जो मेरा है, मेरा जो इफेक्टिव कवर है वो यहाँ पे 40 का पड़ता है, ठीक है। इसमें मैं यहाँ पे कलर इसका चेंज कर लूंगा ताकि ये आपको अच्छे से दिखे। ये आप देख सकते हो इसका कलर मैंने यहाँ पे चेंज कर लिया। अब आपको ये अच्छे से दिख रहा है कि ये ऊपर वाला जो बार है हमें हमें ये एंकर बार है, ओके। एंकर बार के नीचे जो हमारे अब टेंशन जोन में हमारी टेंशन रिइंफोर्समेंट पड़ती है तो उसको मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लूंगा। सिलेक्ट करने के बाद इसको भी मैं सेम ऑफसेट दे दूंगा, 40 का यहाँ से ऑफसेट दे दूंगा, ओके। 40 का ऑफसेट देने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो ये मैंने इसका यहाँ पे टेंशन रिइंफोर्समेंट दे दी और इसका मैं यहाँ पे चेंज, यहाँ पे लेयर चेंज कर लूंगा, ठीक है। लेयर इसका मैं यहाँ पे यहाँ से इसका कलर चेंज कर लूँगा ताकि आपको अच्छे से इसको डिस्टिंग्विश हो जाए कि यह हमारी जो Beam है क्लियर Beam की विड्थ ये है हमारी, और जो कि एंकर बार है हमारा रेड कलर वाला और ग्रीन कलर वाली हमारी टेंशन रीइंफोर्समेंट आ रही है। इसको यहाँ से स्टायरअप सी दिखाऊंगा, ओके। तो इसको मैंने ऑलरेडी यहाँ पे ब्रेक किया है। ब्रेक करने के बाद इसको मैं यहाँ पे ऑफसेट कर दूंगा। ऑफसेट अगर आप अगर आप रिपीट करोगे फिर से प्रोसीजर अगर आप देखोगे तो हमने जो हमारी वर्टिकल स्टायरअप जो हमने शेयर रिइंफोर्समेंट यहाँ पे यहाँ पे डिजाइन की थी तो उसकी जो हमने स्पेसिंग रखनी है eight M M five two legged हमें यहाँ पे लेनी है और जो कि स्पेसिंग है उसकी थ्री हंड्रेड एम एम, ओके। तो थ्री हंड्रेड एम एम इसका यहाँ पे हम ऑफसेट एंटर करके यहाँ पे हम थ्री हंड्रेड एम एम लेंगे। तो अब यहाँ यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारी पहली वाली जो कि हमारी बन गई, ओके। पहले वाली आप यहाँ पे भी देख सकते हो। तो एंकर बार के नीचे ये रीइंफोर्समेंट आनी चाहिए, ओके। तो बाद में इसको हम ट्रिम कर लेंगे, ओके। तो ऑलरेडी यहाँ पे मैंने इसको यहाँ पे बना लिया। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पे मैं इसका यहाँ पे कलर चेंज कर दूंगा। कलर चेंज करने के लिए मैं यहाँ पे फिर से अपना एक लेयर एक्टिवेट करूँगा और यहाँ से मैं इसका यहाँ पे कलर चेंज कर लूँगा। जैसे मैंने इसका यहाँ पे कलर चेंज कर लिया और यहाँ पे आप देख सकते हो इसका मैंने यहाँ पे कलर चेंज कर लिया। फिर से मैं इसको ऑफसेट कर दूंगा, ऑफसेट 300 का कर दूंगा और बराबर थ्रू आउट द लेंथ इसका मैं ये रीइंफोर्समेंट दे दूंगा। और ये जो हमारी है ये वर्टिकल स्टायरअप है, ओके, शेयर रीइंफोर्समेंट जो हमने ऑलरेडी इसमें डिजाइन की थी।
और 300 की हमने इसमें स्पेसिंग रखी। हम लास्ट पे इसमें देखेंगे ये हमारा जो कि हमारा ये सेटिस्फाई करता है कि नहीं। और यहाँ पे आप देख सकते हो बराबर ये इसके साथ कोइंसाइड हो रहा है। जैसे ही मैंने इसको यहाँ पे लिया और ये बराबर इसके साथ कोइंसाइड हो रहा है कि बराबर हमने 300 की स्पेसिंग इसमें रखी है। तो उसके बाद मैं इसको यहाँ से ट्रिम आउट कर दूंगा, जो भी है हमारी ऊपर वाली, जो कि है हमारी ऊपर वाली जो भी है हमारी, तो इसको मैं यहाँ से ट्रिम आउट कर लूँगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो इसको मैं यहाँ से ट्रिम आउट करने की कोशिश कर रहा हूँ और वो देखो आप यहाँ पे ट्रिम आउट हो गया। ओके, तो सेम प्रोसीजर मैं यहाँ से भी रिपीट करूँगा, यहाँ से भी मैं इसको ट्रिम आउट कर लूँगा, तो इसको भी मैं यहाँ से ट्रिम आउट कर लूंगा। और ये आप देख सकते हो ये जो ब्लू कलर की यहाँ पे लाइनिंग आ रही है, ब्लू कलर की हमारी total depth of the beam है और लेंथ ऑफ the beam है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो हमारी स्टायरप्स यहाँ से आ रही है। ओके, तो ये ये जो स्टायरप्स यहाँ से आ रहा है ये हमारे वर्टिकल स्टायरप्स है, ठीक है, टू लेगड वर्टिकल स्टायरप्स है, एट एम एम फाइव के है, ठीक है, एट एम एम इनकी यहाँ थिकनेस है, मतलब एट एम एम बार हमने इसमें यूज़ किया है। तो बराबर हमने 300 इसमें स्पेसिंग रखी है। और आपको मैं दिखाने की यहाँ पे कोशिश करूंगा कि 300 हमने यहाँ पे रखी है स्पेसिंग के नहीं रखी है। यहाँ पे आप देख सकते हो 300 की स्पेसिंग यहाँ पे हमने बराबर रखी है। तो डियर व्यूअर्स, ये आप देख सकते हो कि हमारी अब Beam यहाँ पे प्रॉपरली डिजाइन हो गई। और यहाँ पे आप देख सकते हो रेड बार जो हमारा है वो एंकर बार है, दो नंबर के एंकर बार है। अभी मैं एल सेक्शन में दिखा रहा हूँ कि मतलब इसके पीछे जो इसका बार होगा वो फिर से इसका होगा, क्या होगा इसका, वो यहाँ पे फिर से एंकर बार होगा ट्वेल्व एम एम का, ठीक है। और नीचे की ओर अगर हम देखेंगे ये वाले बार्स यहाँ पे हमारे पड़ती है, तो ये हमारे यहाँ पे वर्टिकल स्टायरअप से एट एम एम टू लेगड के, ठीक है, of F E four one five steel हमने यूज किया है। और ये आप देख सकते हो जो हमारी मेन रीइंफोर्समेंट आ रही है वो in the form of green line आ रही है। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये टेंशन रीइंफोर्समेंट यहाँ पे टेंशन रीइंफोर्समेंट हमारे है फाइव बार्स। ओके, तो ये यहाँ पे मैंने इसको क्लियरली यहाँ पे दिखाया। तो उसके बाद मैं यहाँ पे हेच इसमें वॉल्स में हेचिंग कर कर दूंगा ताकि ये अच्छे से यहाँ पे दिखे। यहाँ से मैं इसकी बाई लेयर रख देता हूँ, तो इसको मैं यहाँ से क्लिक इसमें कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद इसको मैं फिर से यहाँ की ओर जाऊँगा, तो इसमें यहाँ से हेच कर देंगे। ओके, तो ये हमारी एक यहाँ पे Beam Design हो गई, ठीक है। ये इसका एल सेक्शन है और मैं आपके आपको यहाँ पे दिखाने की कोशिश करूँगा कि इसके बराबर डायमेंशंस यहाँ पे। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसके डायमेंशंस, यहाँ पे आप देख सकते हो 4500 बराबर इसके डायमेंशन है। ओके, और अगर मैं यहाँ पे फिर से अगर मैं वॉल टू वॉल यहाँ पर यह मैंने इफेक्टिव स्पेन यहाँ पे दिखाई, इफेक्टिव के बाद अगर मैं यहाँ पे क्लियर स्पेन की यहाँ पे बात करूँगा तो यहाँ पे आपको क्लियर स्पेन भी देखने को मिलेगा जो हमने ऑलरेडी 4200 यहाँ पे कैलकुलेट की है। ओके, तो इसके बाद मैं यहाँ से फिर से यहाँ पे स्पेसिंग इसमें यहाँ पे दिखाने की कोशिश करूँगा। ये हमारी 300 की स्पेसिंग है। ओके, 300 की स्पेसिंग होने के बाद इसको मैं यहाँ पे आपको दिखाने की यहाँ पे कोशिश करूँगा जो हमारा इफेक्टिव कवर यहाँ पे पड़ता है, इफेक्टिव कवर जो हमारा है 40 एम एम का इफेक्टिव कवर है बराबर, यहाँ पे आप देख सकते हो। ओके, तो ये भी हमने यहाँ पे शो करा, ठीक है।
तो इसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम इसका यहाँ पे क्रॉस सेक्शन इसका Beam का यहाँ पे डालेंगे, ठीक है। तो इसके लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसके लिए हम यहाँ पे सीधे ही एक लाइन डालेंगे, ठीक है। उसके बाद हम फिर से एक यहाँ पे लाइन एक खींचेंगे, ठीक है। तो लाइन खींचने के बाद हम यहाँ से क्या करेंगे, सीधे ही इस वाली लाइन को इससे यहाँ पे ज्वाइन करेंगे, ठीक है। तो इस वाली लाइन से जो हमें अभी, हमें अभी डेप्थ जो हमारी जो हमारी विड्थ आ रही है अब वो आएगी यहाँ से 300, ओके। तो 300 आने के बाद यहाँ से मैं इसको यहाँ पे ज्वाइन कर दूंगा। तो उसके बाद बाकी का सारा मैं यहाँ से ट्रिम आउट कर दूंगा, ओके। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो हमारी इसका यहाँ पे क्रॉस सेक्शन मैंने इसका यहाँ पे डाला है और यहाँ पे आप देख सकते हो बराबर इसका क्रॉस सेक्शन, इसके भी डायमेंशंस मैं आपको यहाँ पे दिखाने की कोशिश करूँगा, ओके। यहाँ पे इसके डायमेंशंस इस कलर से मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। ये हमारी 300 है, 300 और यहाँ से आप देख सकते हो ये हमारी 500 की है, ओके। तो इसके बाद हम यहाँ से क्या कर लेंगे, इसके बाद हम यहाँ से एक लाइन ऊपर ले लेंगे जो हमारा इफेक्टिव कवर होगा। इफेक्टिव कवर होने के बाद हम 2 पे अभी कर लेंगे, 20 पे, मतलब हम अभी कलर जो हमारी यहाँ पे यहाँ पे हम क्लियर कवर यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं वो 20 का यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं। आपको मैं यहाँ पे दिखाने की भी कोशिश करूँगा ये हमने 20 रखा या नहीं। या आप देख सकते हो 20 हमने रखा, ओके। तो 20 और 20 40 अगर हम रखेंगे तो इफेक्टिव बन जाएगा। तो अभी मैं क्लियर की यहाँ पे बात कर रहा हूँ। क्लियर की बात करने के बाद अभी मैं इसको क्या करूँगा, अभी मैं सारा यहाँ पे सिलेक्ट करने के बाद इसको मैं ऑफसेट कर दूंगा। ऑफसेट कितना कर दूंगा यहाँ पे, यहाँ पे मैं 40 या, या 20 का यहाँ पे मैं ऑफसेट कर दूंगा, ओके। जैसे मैंने 20 का ऑफसेट कर दिया और यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारी 20 के बराबर यहाँ पे ऑफसेट हो गया। मतलब अभी हमने क्लियर कवर इसमें बस 20 का यहाँ पे प्रोवाइड किया है, ओके। तो 20 का क्लियर कवर यहाँ पे प्रोवाइड करने के बाद मैं यहाँ से क्या कर लूँगा, यहाँ से मैं इसको यहाँ पे रीइंफोर्समेंट दिखाने की कोशिश करूँगा। यहाँ से मैं सर्कल एक सिलेक्ट करके यहाँ से मैं सर्कल एक टेन टेन वाला सर्कल यहाँ पे टेन टेन रेडियस वाला सर्कल यहाँ पे सिलेक्ट करूँगा। ये हमारी टेंजेंट आ रही है और ये हमारी टेंजेंट आ रही है और रेडियस हमें यहाँ पे कितना देना है, हमें यहाँ पे बार जो कि है हमारे ट्वेंटी एम एम यहाँ पे बार यूज़ किए है, तो इसका रेडियस यहाँ पे टेन आता है, ओके। तो यहाँ पे मैं टेन दे दूंगा और यहाँ पे आप देख सकते हो रीइंफोर्समेंट यहाँ पे हमारी टेन आ गई है, ओके। तो यहाँ पे मैं इसका यहाँ पे कलर चेंज कर लूंगा। टेंशन रीइंफोर्समेंट रखने के लिए मैं इसको यहाँ पे कलर इसका दे दूंगा टेंशन रीइंफोर्समेंट, ताकि आपको अच्छे से डिस्टिंग्विश हो जाए, ठीक है। तो अब ये आप देख सकते हैं हमारी एक बार यहाँ पे आ गया, ठीक है। तो इस, इसी के हिसाब से हमें यहाँ पे भी बार्स फिर से लगाने हैं, ठीक। मैं यहाँ से पहले इसको यहाँ से कर दूंगा डिवाइड कमांड और यहाँ पे आप देख सकते हो ये मैंने इसकी यहाँ पे पॉइंट लोकेट किए, इसको मैं यहाँ से कॉपी करके, कॉपी करने के बाद इसको मैं यहाँ से उठा के यहाँ पे रख दूंगा एक दो तीन और यहाँ पे बराबर इसको मैं यहाँ से कॉपी कर दूंगा, क्वाड्रेंट उठा के मैं इसको यहाँ पे रख दूंगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो एक दो तीन चार पांच बारस हमारे आ गए बराबर, ओके।
यहाँ पे हमारे पांच बार्स बराबर आ गए और यहाँ पे आप देख सकते हो टेंशन रीइंफोर्समेंट जो यहाँ पे मैंने इसकी यहाँ पे रीइंफोर्समेंट डिटेल्स भी यहाँ पे ड्रा की। और एंकर बार्स की यहाँ पे बात करेंगे तो एंकर बार का यहाँ पे कलर मैं चेंज कर लूँगा। तो एंकर बार यहाँ पे हमारा ट्वेल्व ही आ रहा है, तो यहाँ पे मैं टेन टेन वाला सर्कल यहाँ पे फिर से सिलेक्ट कर लूँगा। ये वाली टेंजेंट और ये वाली टेंजेंट मेरे को चाहिए और रेडियस मेरे को कितना चाहिए, ट्वेल्व एम एम है टोटल, तो सिक्स यहाँ पे रेडियस है, ठीक है। तो इसी को मैं यहाँ से कॉपी कर लूँगा या इसी को मैं यहाँ से मिरर भी कर सकता हूँ एम आई कमांड यूज़ करके, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ से सेंटर पॉइंट निकालने की यहाँ पे कोशिश करूँगा। यहाँ पे आप देख सकते हो ये हम यहाँ पे हमारे एंकर बार यहाँ पे आ गया, ओके। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ऊपर जो हमारी अब या रेड वाली जो आ रही है, अब आपको अच्छे से दिख रहा होगा रेड वाली, इसको मैं थोड़ा सा मूव यहाँ पे कर लूँगा ताकि आपको ये अच्छे से दिखे। यहाँ पे आपको अच्छे से दिख रहा है कि अब जो रेड वाली है वो हमारी एंकर बार दो है, ठीक है। यहाँ पे दो हमारे एंकर बार पड़ती है और जो हमारी ये वाली है ग्रीन वाली लाइन, ठीक है, ये हमारी यहाँ पे पड़ती है कौन सी, यहाँ पे रीइंफोर्समेंट जो कि टेंशन रीइंफोर्समेंट है, ठीक। पांच बार है हमारे, एक दो तीन चार और पांच बार बराबर पड़ते हैं। और जो हमारी ये वाली है अब ये है, ये हम, हम यहाँ पे अब स्टायरअप्स यहाँ पे दिखाने की यहाँ पे कोशिश करेंगे, ठीक है। हम इसको वर्टिकल स्टायरअप्स यहाँ पे शो करेंगे। वर्टिकल स्टायरअप्स शो करने के बाद इसको मैं यहाँ से इसका कलर भी चेंज कर लूँगा ताकि इसको यहाँ पे ठीक ठीक लगे, ऐसा ही ये बिल्कुल दिखना चाहिए, तो आपको इससे ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो इसका मैंने कलर चेंज कर दिया है। तो उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो अच्छे से, तो अभी मैंने इसका कलर भी यहाँ पे चेंज कर लिया है। तो यहाँ पे मैं इसको यहाँ पे ट्रिम आउट कर दूँगा, ट्रिम आउट यहाँ से और यहाँ से इसको ट्रिम आउट कर दूँगा, ठीक है। यहाँ से और यहाँ से इसको यहाँ पे ट्रिम आउट कर देंगे, यहाँ से और यहाँ से इसको यहाँ पे ट्रिम आउट कर देंगे ताकि हमारी जो बार है वो अच्छे से यहाँ पे दिखे इसको। और इसको यहाँ पे ट्रिम आउट कर सकते हैं। और ट्रिम आउट करने के बाद यहाँ पे एक लाइन उठाएंगे, ठीक है, जो हमारी बिल्कुल कौन सी है, या हमारी स्टायरअप्स की लाइन है, तो यहाँ पे स्टायरअप का लेयर मैं यहाँ पे सिलेक्ट करूँगा। और अगर आपको टेंशन, अगर आपको रीइंफोर्समेंट नहीं ड्रा करनी आती है AutoCAD में, तो आप मेरा AutoCAD ट्यूटोरियल सारा देख लेना, ठीक है। आपको आई बटन में लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से आप सारा ट्यूटोरियल देख लेना, तो आपको उससे ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। और AutoCAD भी आपको अच्छे से, मैं गारंटी के साथ कहता हूँ कि AutoCAD बिल्कुल आप अच्छे से सारा चलाओगे, ठीक है। अगर आप मेरा ट्यूटोरियल देखोगे देखोगे तो ट्यूटोरियल देख लेना, तो आपको उससे ज़्यादा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर वर्टिकल स्टायरअप्स यहाँ पर सिलेक्ट करूँगा। वर्टिकल स्टेरअप यहाँ सिलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ पे एक लाइन यहाँ पे सिलेक्ट कर लूँगा, ठीक है। तो लाइन को सिलेक्ट करने के बाद मैं इसको यहाँ की ओर आ जाऊँगा, ठीक है। यहाँ से इसको मैं अब यहाँ पे मूव कर लूँगा, मूव कमांड से, मूव कमांड से मैं इसको यहाँ पे रख दूँगा, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ पे सेम प्रोसीजर इसका यहाँ पे कॉपी कर लूँगा, यहाँ से मैं इसका यहाँ पे कॉपी कर लूँगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो जो हमारी अब यहाँ पे पड़ती है, ठीक है।
इसको मैं फिर से यहाँ पे सेट करने की कोशिश करूँगा, या यहाँ पे भी ठीक लग रहा है, ठीक है। अब जो हमारी ये मैं जो मैंने हुक यहाँ पे बनाया वो हुक भी मैंने यहाँ पे इसको प्रोवाइड किया, ओके। और यहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हो प्रॉपरली अभी हमने प्रॉपर यहाँ पे बीम जो कि टोटल इसमें रीइंफोर्समेंट डिटेल्स है वो हमने ऑलरेडी इसमें ड्रा की। और अगर आपको इसमें फिर से देखना होगा तो रेड वाली लाइन हमारे एंकर बार्स है, ठीक है। बिलो वाली लाइन, ग्रीन वाली लाइन जो कि हमारी है, ग्रीन वाली लाइन जो कि हमारी टेंशन रीइंफोर्समेंट है, और जो हमारी ये है आउटर, ये जो बिलो वाली लाइन है या हमारी आउटर पूरी डेप्थ है बीम की, ओके। और यहाँ पे आप देख सकते हो जो हमारे वर्टिकल स्टेरप्स है वो हमने इस कलर से डाले है, ओके। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं अकॉर्डिंगली इस कलर से भी हमने इसको यहाँ पे प्रोवाइड किया है, ओके। तो हमारी ये टोटल में इसमें यहाँ पे Beam Reinforcement जो कि हमारे एल सेक्शन में भी और क्रॉस सेक्शन में भी हमने यहाँ पे ड्रा की, ओके। तो हम, मुझे लग रहा है आज का लेक्चर यहाँ पे हम कंक्लूड करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, ओके। लाइक और कमेंट बिल्कुल करके जाना, मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको कैसा लगा, आपको Beam Reinforcement अच्छे से समझ आई, डिजाइन आपको अच्छे से समझ में आ गया। तो नेक्स्ट टॉपिक में मिलते हैं, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, ओके बाय।